Hello friends, welcome to our YouTube channel study our life. तो फ्रेंड्स, ये आप देख रहे हैं एनसीईआरटी का वन लाइनर है जो कि Science का है और ये Sk Jha sir के द्वारा जो है क्लास नोट्स में प्रोवाइड किया गया है। इसमें आपको जो है 700 प्लस, कितना 700 प्लस जो है वो वन लाइनर Science का दिया हुआ है। और ये क्लास सिक्स से लेके क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक के जितने भी Science के बुक में एग्जाम्पल था, एग्जाम्पल से रिलेटेड जितने भी वन लाइनर बना है वो सारे को जो है यहाँ पे कंप्लीट किया गया है। तो चलिए दोस्तों, हम इसे स्टार्ट करते हैं Sk Jha sir का एनसीईआरटी वन लाइनर को, और इसमें आपका 700 प्लस जो वन लाइनर है आज हम कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, मंड मंड कार्बोहाइड्रेट का परीक्षण आयोडीन से किया जाता है। मंड या कार्बोहाइड्रेट का परीक्षण आयोडीन से किया जाता है और इस प्रक्रिया में मंड का रंग नीला काला हो जाता है। मंड का रंग कैसा हो जाता है? नीला या काला। प्रोटीन परीक्षण में CuSO4 से किया जाता है प्रोटीन का परीक्षण, और जिसमें जो प्रोटीन है उसका रंग बैंगनी हो जाता है। प्रोटीन का परीक्षण CuSO4 से किया जाता है और इसमें प्रोटीन का रंग बैंगनी हो जाता है। कार्बोहाइड्रेट को ऊर्जा प्रदान करने वाला भोजन कहा जाता है। कार्बोहाइड्रेट को ऊर्जा प्रदान करने वाला भोजन कहा जाता है। किसे? कार्बोहाइड्रेट को ऊर्जा प्रदान करने वाला। विटामिन ए त्वचा तथा आंख के लिए जरूरी है। विटामिन ए त्वचा और आंख के लिए। विटामिन डी अस्थि और दांत के लिए। विटामिन डी किसके लिए? अस्थि और दांत के लिए। विटामिन सी से रोग घाव से प्रति सुरक्षा होता है, रोगों से लड़ता है और घाव के प्रति सुरक्षा। भोजन को गर्म करने पर विटामिन सी आसानी से नष्ट हो जाता है। भोजन को गर्म करने पर विटामिन सी आसानी से नष्ट हो जाता है। रुक्षांश का मुख्य स्रोत साबुत अनाज, दाल, आलू, ताज़ा फल है। रुक्षांश का मुख्य स्रोत क्या है? साबुत अनाज, दाल, आलू, ताज़ा फल। वह पदार्थ जिसे आसानी से संपीड़ित या खरोंचा जा सकता है कोमल पदार्थ तथा उसका उल्टा कठोर पदार्थ कहलाता है। वह पदार्थ जिसे आसानी से संपीड़ित या खरोंचा जा सकता है कोमल पदार्थ तथा उसका उल्टा कठोर पदार्थ कहलाता है। कांच, जल, वायु कुछ प्लास्टिक पारदर्शी पदार्थ का उदाहरण है। कांच, जल, वायु कुछ प्लास्टिक पारदर्शी पदार्थ के भी उदाहरण हैं। कपास, कपास की प्राप्ति पौधे के फूल से होती है। कपास की प्राप्ति किससे होती है? फूल से। सूखे पौधे की डंडियों से अनाज को अलग करना थ्रेसिंग कहलाता है। सूखे पौधे की डंडियों से अनाज को अलग करना थ्रेसिंग कहलाता है।
अनाज से भूसी को अलग करना निष निष्पावन कहलाता है। अनाज को भूसी से अलग करना निष्पावन। मिश्रण के नीचे तली में बैठा अवक्षेप को अवसादन तथा ऊपरी भाग को अलग करना निस्तारण कहलाता है। मिश्रण के नीचे तली में बैठे अवक्षेप को अवसादन और ऊपरी भाग को अलग करने को निस्तारण कहते हैं। छानने की प्रक्रिया निस्यंदन कहलाता है। छानने की प्रक्रिया निस्यंदन कहलाता है। कमजोर तना जो भूमि पर फैलता है विसर्पी लता कहलाता है। कमजोर तना जो भूमि पर फैलता है उसे विसर्पी लता कहते हैं। पत्ती का वह भाग जो तने से जुड़ी रहती है उसे पर्णवृत्त कहते हैं। पत्ती का वह भाग जो तने से जुड़ी रहती है उसे पर्णवृत्त कहते हैं। पत्ती से जल का वाष्पीकरण की प्रक्रिया बाष्पोत्सर्जन कहलाता है। पत्ती से जल के वाष्पीकरण की प्रक्रिया को वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। समांतर विन्यास युक्त पत्ती वाले पौधे का रेशेदार तथा पत्ती से जल के वाष्पीकरण की प्रक्रिया वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। पत्ती से जल के वाष्पीकरण की प्रक्रिया क्या कहलाता है? वाष्पोत्सर्जन। समानांतर विन्यास युक्त पत्ती वाले पौधे का रेशेदार तथा जालिका रूपी विन्यास वाली पत्ती का मूसला जड़ें होता है। समांतर विन्यास युक्त पत्ती वाले पौधे का रेशेदार तथा जालिका रूपी विन्यास वाली पत्ती का मूसला जड़ें होता है, मूसला जड़ें। और रेशेदार होता है समांतर विन्यास युक्त पत्ती वाले पौधे का जड़। धुराग्र संधि, धुराग्र संधि जो है वो गर्दन और सिर से सिर को जोड़ता है। धुराग्र संधि गर्दन और सिर को। अस्थि को गति प्रदान करने में दो पेशियां संयुक्त रूप से कार्य करता है। अस्थि को गति प्रदान करने में दो पेशियां क्या करता है? संयुक्त रूप से कार्य करता है। पक्षी का जो पंख होता है उसे अग्रपाद के रूपांतरण का रूप है। पक्षी का पंख अग्रपाद के रूपांतरण का रूप है। केचुआ चलने और भूमि पर पकड़ बनाने के लिए सूक का उपयोग करता है। केचुआ केचुआ जो है वो चलने और भूमि पर पकड़ बनाने के लिए सूक का उपयोग करता है। घोंघा पेशीय पाद की सहायता से चलता है। घोंघा पेशीय पाद की सहायता से चलता है। मरुस्थलीय जीवों में जो पानी की कमी की वजह से मूत्र पतला और मल शुष्क होता है। मरुस्थलीय जीव में पानी की कमी होता है, इसकी वजह से उसका मूत्र पतला और मल शुष्क होता है। मछलियां का शरीर चिकने शल्कों से ढका होता है। मछली का शरीर चिकने शल्क से। मरुस्थलीय पौधे में प्रकाश संश्लेषण सामान्यतः तने में होता है। मरुस्थलीय पौधे में प्रकाश संश्लेषण क्या किसमें होता है? तना में। केचुआ त्वचा से सांस लेता है। केचुआ युद्ध में धुएं के पर्दों के रूप में पी एच थ्री फॉस्फीन का उपयोग किया जाता है। युद्ध में धुएं के पर्दा के रूप में पी एच थ्री फॉस्फीन का उपयोग होता है। पौधे में श्वसन की क्रिया दिन तथा रात दोनों समय में, जबकि प्रकाश में संश्लेषण सिर्फ दिन में होता है। पौधों में श्वसन की क्रिया दिन तथा रात दोनों में, जबकि प्रकाश संश्लेषण सिर्फ दिन में होता है।
जंतु प्रजनन द्वारा अपने समान संतान उत्पन्न करता है। जंतु प्रजनन द्वारा अपने समान संतान उत्पन्न करता है। सबसे पहले सबसे पहले हाथों से लंबाई मापने की प्रक्रिया की शुरुआत मिस्र में हुआ था। हाथ से लंबाई मापने की प्रक्रिया कहाँ से शुरू हुआ था? मिस्र से। मीट्री पद्धति का शुरुआत 1790 ईस्वी में फ्रांसीसियों ने किया था। मीट्री पद्धति का शुरुआत कब? 1790 में। घड़ी के सेकंड की सुई की गति वर्तुली गति कहलाती है, का उदाहरण है। वर्तुली गति का उदाहरण घड़ी के सेकंड की सुई जो है वो है। सेकंड सुई की जो गति करती है उस वो वर्तुली गति का उदाहरण है। एक निश्चित समय अंतराल में दोहराव आवृत्ति का उदाहरण होता है। एक निश्चित समय अंतराल में दोहराव आवृत्ति गति का उदाहरण है। जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न करता है उसे दीप्त पिंड कहते हैं। दीप्त पिंड किसे कहते हैं? जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न करता है। पिन होल कैमरा से बना छवि वास्तविक उल्टा और पार्श्व होता है। पिन होल कैमरा से बना छवि वास्तविक उल्टा और पार्श्व होता है। विद्युत धारा की दिशा पॉजिटिव से निगेटिव तथा इलेक्ट्रॉन की दिशा निगेटिव से पॉजिटिव होता है। जो विद्युत धारा की दिशा है वो पॉजिटिव से निगेटिव जाता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन की दिशा निगेटिव से पॉजिटिव होती है। तो विद्युत धारा का अपोजिट होता है इलेक्ट्रॉन की दिशा। स्विच एक सरल युक्ति है जिसका उपयोग परिपथ को चालू या बंद करने में किया जाता है। स्विच एक सरल युक्ति है जिसका उपयोग परिपथ को चालू या बंद करने में किया जाता है। फिलामेंट में टंगस्टन धातु के पतले फिलामेंट में टंगस्टन धातु के पतले तार का उपयोग किया जाता है। फिलामेंट में टंगस्टन धातु के पतले तार का। मैग्नेटाइट चुंबक सबसे पहले मैग्नीशियम नामक स्थान पर खोजा गया था। मैग्नेटाइट चुंबक सबसे पहले मैग्नीशियम नामक स्थान मैग्नेशिया नामक स्थान पर खोजा गया था। स्वतंत्र लटका हुआ चुंबक सदैव उत्तर दक्षिण दिशा में रुकती है। स्वतंत्र लटका हुआ चुंबक का जो दिशा है रुकने का वो उत्तर और दक्षिण की दिशा में सदैव रुकता है। चुंबक हमेशा चुंबक हमेशा दो ध्रुव होता है। चुंबक में दो ध्रुव होता है। चुंबक बनाने की प्रक्रिया में छड़ को रगड़ने की दिशा करने से चुंबकत्व का गुण समाप्त हो जाता है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि चुंबकत्व बनाने की प्रक्रिया में छड़ को रगड़ने की दिशा करने से चुंबकत्व का गुण समाप्त हो जाता है। चुंबक को गर्म हथौड़ा से चोट मारने और ऊंचाई से गिराने पर भी चुंबकत्व गुण समाप्त हो जाता है। तो तीनों कारण में चुंबक का गुण समाप्त हो जाएगा जब उसे छड़ को रगड़ने की दिशा में, दूसरा उसको गर्म हथौड़ा से चोट मारने में या फिर ऊंचाई से उसे गिराने में, तीनों कंडीशन में चुंबकत्व गुण समाप्त हो जाता है। मैग्नेटाइट मैग्नेटाइट एक प्राकृतिक प्राकृतिक चुंबक है। मैग्नेटाइट प्राकृतिक चुंबक।
नाक के बाल तथा श्लेष्मा का काम धूल कणों को अंदर जाने से रोकना है। नाक के बाल तथा श्लेष्मा का काम क्या है? धूल कण को अंदर जाने से रोकना। जल चक्र में वायु महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जल चक्र में, जल चक्र में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है? वायु की। गतिशील वायु को पवन कहते हैं। गतिशील वायु को पवन कहते हैं। ऑक्सीजन श्वसन तथा ज्वलन दोनों के लिए आवश्यक है। ऑक्सीजन श्वसन के लिए और ज्वलन के लिए, दोनों के लिए। सजीवों द्वारा भोजन ग्रहण तथा उपयोग विधि को पोषण कहते हैं। सजीव के द्वारा भोजन ग्रहण करना और उसका उपयोग की जो विधि होता है उसे पोषण कहते हैं। पत्तियों को पौधे का खाद्य फैक्ट्री कहते हैं। पौधे के पत्तियों को क्या कहते हैं? पौधे का खाद्य फैक्ट्री। केंद्रक के चारों ओर जेली जैसे पदार्थ कोशिका द्रव कहलाता है। केंद्रक के चारों ओर जो जेली जैसे पदार्थ होता है उसे क्या कहते हैं? कोशिका द्रव कहते हैं। जल एवं खनिज, जल एवं खनिज वाहिकाओं द्वारा पत्ती तक पहुंचता है। जल एवं खनिज वाहिकाओं द्वारा पत्ती तक पहुंचता है, वाहिका द्वारा। पौधा नाइट्रोजन नाइट्रेट के रूप में जीवाणु के मदद से उपयोग करता है। पौधा जो है वो नाइट्रोजन का प्रयोग किसके रूप में करता है? नाइट्रेट के रूप में जीवाणु के मदद से। कीटभक्षी पादप, कीटभक्षी पादप वीनस फ्लाई ट्रैप तथा सनड्यूज घटपर्णी है जो कि कीटों का भोजन करता है, इसे कीटभक्षी कहते हैं, है ना। वीनस फ्लाई ट्रैप और सनड्यूज घटपर्णी। कवक नम एवं उष्ण स्थल पर उगता है। कवक जो है वो नम और उष्ण स्थल पर उगता है, जहाँ पे मॉइस्चर, मॉइस्चर हो जाता है, है ना। जटिल खाद्य पदार्थ को सरल पदार्थ में परिवर्तन या टूटना, विखंडन तथा यह प्रक्रम पाचन कहलाता है। पाचन किसे कहते हैं? तो जटिल पदार्थ को सरल पदार्थ में टूटना या फिर विखंडन होना जो एक क्रिया है उसे पाचन कहते हैं। मधुमक्खी एवं नरभरभक्षी हमिंग बर्ड जैसे नरभरभक्षी हमिंग बर्ड पौधे के मकर मकर आ, मकरंद से भोजन की प्राप्ति करता है। मधुमक्खी एवं नरभर पक्षी पौधा के मकरंद से भोजन प्राप्ति करता है। मधुमक्खी अपना शहद भी मकरंद से ही प्राप्त करता है। मधुमक्खी। स्टारफिश एक ऐसा जीव है जो अपना भोजन अपने आमाशय से बाहर निकालकर ग्रहण करता है। स्टारफिश एक ऐसा जीव है जो अपना भोजन अपने आमाशय से बाहर निकालकर ग्रहण करता है। लार, लाल रस या फिर लार रस, लाल रस या फिर लार रस मंड को संकरा में परिवर्तित कर देता है। मंड को संकरा में। आमाशय के आंतरिक परत की सुरक्षा श्लेष्मा झिल्ली द्वारा होती है। हमारे आमाशय की जो आंतरिक परत की सुरक्षा होती है वो किससे होती है? श्लेष्मा झिल्ली के द्वारा।
अग्नाशय हल्के पीले रंग की ग्रंथि है जो अमाशय के ठीक नीचे स्थित होता है। अग्नाशय हल्के पीले रंग की ग्रंथि होती है जो अमाशय के ठीक नीचे स्थित होता है। अब देखिए यहाँ पे <clears throat> प्रथम बार ब्यूमोंट दे ने देखा कि अमाशय भोजन के मंथन कर रहा था। प्रथम बार ब्यूमोंट ने देखा कि अमाशय भोजन का मंथन कर रहा था। क्षुद्रांत, क्षुद्रांत की आंतरिक भित्ति में अंगुली के समान संरचना होती है जिससे पाचित भोजन का अवशोषण होता है। इसे दीर्घरोम, रसांकुर अथवा विली कहते हैं। विली। क्षुद्रांत के आंतरिक भित्ति में अंगुली के समान एक संरचना होती है जो हमारे पचा हुआ भोजन का अवशोषण करता है और इसे दीर्घरोम, रसांकुर तथा भिल्ली भी कहते हैं। भिल्ली का ही अन्य नाम है दीर्घरोम रसांकुर। नेक्स्ट, अवशोषित पदार्थों का स्थानांतरण रुधिर वाहिका द्वारा होता है। अवशोषित पदार्थ का रूपांतरण कहाँ होता है? रुधिर वाहिका द्वारा। अवशोषित पदार्थ का जटिल पदार्थ में चेंज होना स्वांगीकरण कहलाता है। अवशोषित पदार्थ का जटिल पदार्थ में चेंज होना स्वांगीकरण कहलाता है। नेक्स्ट है, शाकाहारी के अमाशय में रुमेन होता है। शाकाहारी के अमाशय में क्या होता है? रुमेन होता है, जो चार चेंबर में बटा होता है और यह भोजन का प्राथमिक संग्रह करता है। यह भोजन का प्राथमिक संग्रह करता है रुमेन। अमीबा, अमीबा जलाशय में पाया जाने वाला एक कोशिकीय जीव है। अमीबा एक कोशिकीय जीव है। उसके बाद अमीबा के चलने वाले भाग पदाभ, पदाभ या फिर कृत्रिम पांव कहलाता है। अमीबा अपना भोजन खाद्यधानी, खाद्यधानी के द्वारा अंतर्ग्रहण करता है अमीबा। सत्तर नंबर प्रश्न है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन मुख से शुरू होता है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन मुख से शुरू होता है। प्रोटीन का पाचन अमाशय से शुरू होता है। प्रोटीन का पाचन। वसा, वसा का पाचन छोटी आंत में होता है। वसा का पाचन छोटी आंत, छोटी आंत में वसा का पाचन शुरू होता है। अब है डॉक्टरी थर्मामीटर की परास 35 डिग्री सेल्सियस से लेके 42 डिग्री सेल्सियस या फिर फ़ारेनहाइट में बोले तो चौरानवे चौरानवे से लेके 108 फ़ारेनहाइट होता है डॉक्टरी थर्मामीटर का परास। थर्मामीटर सही माप के लिए ऊर्ध्वाधर रखा जाता है। थर्मामीटर सही माप के लिए ऊर्ध्वाधर रखा जाता है। वह प्रक्रम जिसमें ऊष्मा किसी वस्तु को गर्म सिरे से ठंडे सिरे की ओर स्थानांतरित करता है उसे चालन कहते हैं। चालन किसे कहते हैं? ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चालन, चालन कहा जाता है वह प्रक्रम जिसमें ऊष्मा किसी वस्तु के गर्म सिरे से ठंडे सिरे की ओर स्थानांतरित होता है उसे चालन कहते हैं। अणुओं के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण चालन कहलाता है। अणु के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण चालन कहलाता है तथा अणुओं के गति के कारण ऊष्मा का स्थानांतरण संवहन कहलाता है। अणु के गति के कारण जो ऊष्मा स्थानांतरित होता है उसे संवहन कहते हैं।
एसिड शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द एसिड से हुई है, एसिड से हुई है। हल्दी, लिटमस, गुड़हल, गुड़हल की पंखुड़ियां इत्यादि प्राकृतिक सूचक हैं। हल्दी, लिटमस, गुड़हल, पंखुड़ियां, गुड़हल की पंखुड़ियां सॉरी, ये सभी प्राकृतिक सूचक हैं। मिथाइल ऑरेंज, फेनाफेथलीन आदि कृत्रिम सूचक हैं। मिथाइल ऑरेंज और फेनाफेथलीन कृत्रिम सूचक हैं। लिटमस पत्र की प्राप्ति लाइकेन से किया जाता है। लिटमस की प्राप्ति किससे? लाइकेन से। मिथाइल ऑरेंज अम्ल को लाल तथा क्षार को पीला कर देता है। मिथाइल ऑरेंज अम्ल को लाल तथा क्षार को पीला कर देता है। फेनोफेथलीन अम्ल में कोई रंग नहीं हो देता है। फेनोफेथलीन अम्ल में कोई रंग नहीं देता है और क्षार को गुलाबी कर देता है। फेनोफेथलीन क्षार को गुलाबी करता है। गुड़हल, गुड़हल के पुष्प अम्ल को गहरा गुलाबी यानी मेजेंडा और क्षार को हरा कर देता है। गुड़हल का जो फूल होता है वो अम्ल को गहरा गुलाबी जिसको मेजेंडा कहते हैं और क्षार को हरा कर देता है। हल्दी अम्ल को नीला, पीला तथा क्षार को लाल अर्थात लिटमस पत्र के विपरीत रंग देता है। हल्दी जो है, हल्दी, हल्दी को, हल्दी अम्ल को नीला या पीला, हल्दी अम्ल को नीला या पीला और क्षार को लाल अर्थात लिटमस पत्र के विपरीत रंग देता है। उदासीनीकरण अभिक्रिया में सैंधव उष्मा निकलता है। उदासीनीकरण अभिक्रिया में सैंधव क्या निकलता है? उष्मा निकलता है। कैलामाइन जिसके जिंक कार्बोनेट होता है, कैलामाइन जिसमें जिंक कार्बोनेट होता है, कैलामाइन में जिंक कार्बोनेट होता है। अगला, वह परिवर्तन जिसमें नए पदार्थ का निर्माण होता है उसे पुनः मूल घटक में नहीं लाया जा सकता है, रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। रासायनिक परिवर्तन किसे कहते हैं? वह परिवर्तन जिसमें नए पदार्थ का निर्माण होता है तथा उसे पुनः मूल घटक में नहीं लाया जा सकता है उसे रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। आप इसे कह सकते हैं रोटी से, आटा से रोटी का बनना, आटा से रोटी का बनना यानी जब आटा से आप रोटी बना लेंगे तो क्या वापस इसे आप ला सकते हैं? आटा के रूप में नहीं ला सकते हैं। क्या इसे आप नया पदार्थ प्राप्त हुआ है ना? बिल्कुल, आटा से नया पदार्थ क्या बना है? रोटी बना है। जंग लगने, जंग लगने के लिए ऑक्सीजन, जल अर्थात जलवाष्प दोनों की आवश्यकता होती है। जल लगने के लिए ऑक्सीजन, जल अर्थात जलवाष्प दोनों की आवश्यकता होती है। लवण युक्त जल, लवण युक्त जल जंग लगने के प्रक्रम की दर को बढ़ा देता है। लवण युक्त जल। इष्ट वायु की अनुपस्थिति में सुक्रोज को इथाइल अल्कोहल तथा कार्बन डाइऑक्साइड को चेंज करता है और यह अभिक्रिया किण्वन कहलाता है। ध्यान देंगे जो ईस्ट है ये वायु के अनुपस्थिति में सुक्रोज को इथाइल अल्कोहल में तथा कार्बन डाइऑक्साइड में चेंज करता है और यही अभिक्रिया जो है वो किण्वन कहलाता है। तो पूछा जाता है कि किण्वन किसे कहते हैं, तो याद रखिएगा जब ईस्ट बिना बिना वायु के बिना वायु के सुक्रोज को इथाइल अल्कोहल में और कार्बन डाइऑक्साइड में चेंज करता है तो यह अभिक्रिया किण्वन कहलाता है। ऑक्सीजन से समृद्ध वायु को शरीर के अंदर लेना अतः अंतःश्वसन तथा कार्बन डाइऑक्साइड युक्त वायु को बाहर निकालना उच्छ्वसन कहलाता है। श्वसन और उच्छ्वसन किसे कहते हैं? देखिए, जब ऑक्सीजन से ऑक्सीजन से पूर्ण हवा को हम शरीर के अंदर लेते हैं तो उसे श्वसन कहते हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड से भरा हुआ वायु को जब हम बाहर निकालते हैं उसे उच्छ्वसन कहते हैं, है ना। यानी सांस लेना श्वसन है और सांस छोड़ना उच्छ्वसन है। अंतःश्वसन के समय पसलियां ऊपर बाहर की ओर गति करती है और डायफ्राम नीचे की ओर गति करता है। याद रखिएगा कि अंतः श्वसन के समय जो हमारी पसलियां होती है ऊपर और बाहर की ओर गति करती है और डायफ्राम नीचे की ओर गति करता है। डायफ्राम। कीटों में श्वसन श्वास रंध्र के माध्यम से होता है। कीटों में श्वसन श्वास रंध्र के माध्यम से होता है और गैसों के विनियमन के लिए वायु नालिका का जाल बिछा होता है जो श्वास प्रणाली यानी वातक कहलाता है। क्या कहलाता है? वातक। मछलियां के क्लोम में रक्त वाहिनियां की संख्या अधिक होती है। मछलियां के क्लोम में रक्त वाहिनियां की संख्या सबसे अधिक होती है जो गैस विनियमों का कार्य करती है। क्या करती है रक्त वाहिनियां? गैस विनियम का कार्य करती है। अवायवीय श्वसन। अवायवीय श्वसन का अंतिम उत्पाद इथाइल अल्कोहल है। अवायवीय श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या है? Ethyl alcohol. रक्त एक तरल से बना है जिसे प्लाज्मा कहते हैं। रक्त जिस तरल से बना है उसे प्लाज्मा कहते हैं। रक्त के थक्का बनने में पट्टिकाणु यानी प्लेटलेट्स का अहम भूमिका होता है। प्लेटलेट्स को पट्टिकाणु भी बोलते हैं और ये ब्लड के क्लॉटिंग में इंपॉर्टेंट होता है। रक्तचाप। रक्तचाप मापी या स्फिग्मोमैनोमीटर से मापा जाता है रक्तचाप को, स्फिग्मोमैनोमीटर या रक्तचाप मापी से। धमनी से सिरा में, धमनी से सिरा में रक्त का स्थानांतरण कोशिका द्वारा होता है। धमनी से सिरा में रक्त का स्थानांतरण किसके द्वारा होता है? कोशिका द्वारा। हृदय स्पंदन यानी हार्ट बीट बराबर होता है लयबद्ध संकुचन प्लस लयबद्ध विश्रांति। हृदय स्पंदन बराबर क्या होता है? संकुचन प्लस विश्रांति, है ना। हृदय स्पंदन स्टेथोस्कोप से मापा जाता है। हार्ट बीट को स्टेथोस्कोप से मापते हैं। मूत्र में पंचानवे परसेंट जल होता है, 2.5% यूरिया होता है और 2.5% अन्य अपशिष्ट भी होता है मूत्र में। पंचानवे प्रतिशत जल होता है और 2.5% जल, सॉरी, 2.5% यूरिया होता है। अगला है पत्ती द्वारा जल का वाष्प में परिवर्तन चूसक खिंचाव बल के कारण होता है। पत्ती द्वारा जल का वाष्प में परिवर्तन चूसक खिंचाव बल के कारण होता है। मानव शरीर के होठ में स्वेद ग्रंथियां नहीं होती है। मानव शरीर के होठ में स्वेद ग्रंथियां नहीं होती है।
अधिकांश पादप में कायिक अंग के रूप में तना पत्ती होता है। जो अधिकांश पादप है इसके कायिक अंग के रूप में तना पत्ती होता है। पुष्प पादप का मुख्य जनन अंग है। पुष्प जो है वो पादप का मुख्य जनन अंग है, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। पत्ती के कक्ष में से जो कलिका यानी मुकुल निकलता है यह विकसित होने पर कायिक कलिका कहलाता है। पत्ती के कक्ष से जो कलिका यानी मुकुल निकलता है यह विकसित होने पर कायिक कलिका कहलाता है। डलिया या फिर डहेलिया शकरकंद जड़े द्वारा पौधे का उत्पादन करता है। डलिया या फिर डहेलिया जो है वो शकरकंद जड़े द्वारा पौधे का उत्पादन करता है। मांस और फर्न जैसे पादप में जनन बीजाणु द्वारा होता है। मांस फर्न जैसे पादप में जनन बीजाणु द्वारा होता है। मक्का, पपीता, ककड़ी, खीरा एक लिंगी पौधा है। मक्का, पपीता, ककड़ी, खीरा ये सभी एक लिंगी है। सरसों, गुलाब और पेटूनिया उभयलिंगी पौधा है। कैसा है? उभयलिंगी। और ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया है, ठीक है। निषेचन के पश्चात अंडाशय अंडाशय फल में और बीजांड बीज में विकसित होता है। निषेचन के बाद अंडाशय फल में और बीजांड बीज में विकसित होता है। निषेचित अंडा युग्म युग्मज कहलाता है। निषेचित अंडा को युग्मज कहते हैं और युग्मज यानी जाइगोट का विकास भ्रूण में होता है, जाइगोट का निर्माण। अगला है अंडाशय एक अनेक बीजांड का उदाहरण है। अंडाशय एक से अनेक बीजांड का उदाहरण है। प्रांगणों का परागकोश से वर्तिका तक स्थानांतरण परागण कहलाता है। परागण किसे कहते हैं? तो प्रांगणों का परागकोश से वार्तिका तक स्थानांतरण परागण कहलाता है। नेक्स्ट है साधारण लोलक का अध्ययन सर्वप्रथम गैलीलियो ने किया था। साधारण लोलक का अध्ययन सबसे पहले गैलीलियो ने किया था। जब किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है तो वह तार तप्त हो जाता है और यह तार यह विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव कहलाता है। जब किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होता है तो वो तार गर्म हो जाता है और यह विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव कहलाता है। आगे है विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव का खोज जूल ने किया था। विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव का खोज किसने किया था? जूल। रासायनिक प्रभाव का खोज फैराडे ने किया। रासायनिक प्रभाव का खोज किसने? फैराडे ने। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का खोज एच सी आस्टर्ड ने किया था। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का खोज एच सी आस्टर्ड ने किया। समतल दर्पण पर बना प्रतिबिंब काल्पनिक होता है। समतल दर्पण पर बना प्रतिबिंब काल्पनिक होता है। प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है प्रतिबिंब को।
केवल केवल वास्तविक प्रतिबिंब ही पर्दा पर प्राप्त किया जा सकता है, ध्यान रखिएगा। प्रकाश जो है दोस्तों वो पर, प्रकाश सरल रेखा के अनुदिश गमन करता है। प्रकाश सरल रेखा के अनुदिश गमन करता है। अगला है, कोई भी पॉलिश किया हुआ अथवा चमकदार वस्तु पृष्ठ दर्पण के समान ही व्यवहार करता है। कोई भी पॉलिश किया हुआ अथवा चमकदार वस्तु जो है वो पृष्ठ दर्पण के समान व्यवहार करता है। आगे है, अधिक ऊंचाई वाले वृक्ष के ऊपरी भाग पर तना की आकृति बीतान, बीतान यानी कैनोपी कहलाता है। कैनोपी किसे कहते हैं? तो अधिक ऊंचाई वाले वृक्ष के ऊपरी भाग पर तना की आकृति को बीतान या फिर कैनोपी कहते हैं। नेक्स्ट है, वनों को सजीवों का जीवन इकाई कहते हैं। वनों को सजीवों का जीवन इकाई कहते हैं। तो क्वेश्चन पूछेगा, सजीवों का जीवन इकाई किसे कहते हैं? वनों को कहते हैं। वनों द्वारा ध्वनि प्रदूषण भी कम किया जाता है। वनों के द्वारा ध्वनि प्रदूषण भी कम किया जाता है। विश्व जल दिवस, विश्व जल दिवस 22 मार्च 2005 को संयुक्त राष्ट्र द्वारा 2005 से 2015 की अवधि को जीवन के लिए जल दशक घोषित किया गया। 5 से 15 को जल दशक घोषित किया गया। बड़े और छोटे पाइपों के जाल को शिवर कहते हैं। बड़े और छोटे पाइप के जाल को शिवर कहते हैं। हैजा, टाइफाइड, पोलियो और मेनिंजाइटिस, हेपेटाइटिस और पेचिस ये सभी जल प्रदूषण के कारण होता है। जो हैजा है, टाइफाइड, पोलियो, मेनिंजाइटिस, मेनिंजाइटिस कहाँ होता है? हमारे दिमाग में, है ना। हेपेटाइटिस और पेचिस ये सभी जल प्रदूषण के कारण होने वाले बीमारी हैं। पृथ्वी पर उपलब्ध पानी का मात्र 0.006% ही पीने लायक पानी है। पृथ्वी पर कितना? 0.006% पीने लायक है। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार प्रति व्यक्ति को प्रतिदिन 50 लीटर ही पानी का उपयोग करना चाहिए। किसके अनुसार? संयुक्त राष्ट्र के अनुसार प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 50 लीटर पानी का उपयोग करना चाहिए। भूजल के भिन्न भिन्न स्तर को जल तालिका कहते हैं। भूजल के विभिन्न स्तर को क्या कहते हैं? जल तालिका। उर्वरक एवं मानक। उर्वरक एक मानव निर्मित लवण है, जबकि खाद एक प्राकृतिक पदार्थ है। उर्वरक एक मानव निर्मित लवण है, खाद क्या है? प्राकृतिक पदार्थ है। खाद के उपयोग से मिट्टी में जल धारण करने की क्षमता में वृद्धि होता है। खाद का उपयोग से मिट्टी में जल धारण करने में क्षमता में वृद्धि होता है। फसलों से खरपतवार अलग करने की प्रक्रिया निराई कहलाती है। निराई किसे कहते हैं? तो फसल से खरपतवार को यानी कि जो भी जंगल वगैरह होते हैं उसके अलग करने की क्रिया को निराई कहते हैं। हार्वेस्टर एक प्रकार की मशीन है जिसका उपयोग फसलों को काटने में करते हैं। हार्वेस्टर, हार्वेस्टर एक मशीन है, फसल की कटाई में इसका उपयोग करते हैं। बीजों का बड़े पैमाने पर भंडारण साइलो कहलाता है। बीजों का बड़े मात्रा में भंडारण क्या कहलाता है? साइलो। लीवर में विटामिन ए, कॉड लीवर में विटामिन डी की प्रचुरता होती है। लीवर में विटामिन ए और कॉड लीवर में विटामिन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अतिसार एवं मलेरिया। प्रोटोजोआ द्वारा होता है अतिसार और मलेरिया प्रोटोजोआ से, जबकि टाइफाइड और क्षय रोग, क्षय रोग मतलब टीबी, ये जीवाणु के द्वारा होता है। टाइफाइड और क्षय रोग जीवाणु जीवाणु के द्वारा होता है। क्लोमाइडोमोनास और स्पाइरोगायरा शैवाल है, जबकि राइजोपस कवक है। राइजोपस क्या है? कवक है और क्लाइडोमाइनस और स्पाइरोगायरा एक शैवाल है। जीवाणु एवं ईस्ट चावल के आटे के किण्वन में सहायक होता है। चावल के आटे के किण्वन में जीवाणु और ईस्ट जो है ये सहायक होते हैं, जिससे इडली और डोसा बनता है, इडली और डोसा। अगला 140 नंबर क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने जीवाणु रोगों से बचाव हेतु कवक से प्रथम प्रतिजैविक पेनिसिलिन बनाया था। तो पेनिसिलिन का निर्माण किसने किया था सबसे पहले? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। इससे जो है जीवाणु रोगों से बचाव हेतु। सर्वप्रथम एडवर्ड जेनर ने चेचक के लिए उन सत्रह सौ अंठानवे में टीका का खोज किया एडवर्ड जेनर ने सत्रह सौ अंठानवे में। अगला है एडीज मच्छर, डेंगू रोग का वाहक है। एडीज मच्छर डेंगू का वाहक है। मादा एनफिलीज मलेरिया रोग का वाहक है। मादा एनफिलीज मलेरिया का वाहक है। रॉबर्ट कोच ने सन 1875 में बैसिलस एंथ्रेसिस नामक जीवाणु की खोज की, जिससे एंथ्रेक्स रोग होता है। तो एंथ्रेक्स रोग जो है वो बैसिलस एंथ्रेक्स नामक जीवाणु से होता है। इसका खोज 1875 में रॉबर्ट कोच ने किया था। ठीक है, आगे बढ़े। आगे है नींबू। नींबू में कैंकर रोग जीवाणु से होता है। नींबू में कैंकर रोग किससे होता है? जीवाणु से। गेहूं में रस्ट रोग कवक से होता है। गेहूं में रस्ट रोग कवक से होता है। भिंडी में पित्त रोग होता है। भिंडी में पित्त रोग होता है और ये वायरस से होता है। खट्टे पदार्थ के संरक्षण के लिए नमक का उपयोग किया जाता है। अचार में देखते होंगे नमक डाला जाता है ताकि वो जो है गल जाए, इसलिए। खाद्य पदार्थ के संरक्षण के लिए सोडियम बेंजोएट और सोडियम मेटाबाइसल्फाइट का उपयोग किया जाता है। खाद्य पदार्थ के संरक्षण के लिए सोडियम बेंजोएट और सोडियम मेटाबाइसल्फेट का उपयोग किया जाता है। जैम, जेली, सॉस के संरक्षण में चीनी द्वारा किया जाता है। जैम हो गया, जेली हो गया, सॉस हो गया, इसका संरक्षण जो है संक्षरण चीनी द्वारा किया जाता है। विषाणु केवल परपोषी जैसे जीवाणु, पादप या जंतु में गुणन करते हैं। विषाणु विषाणु केवल परपोषी जैसे कि जीवाणु, पादप या जंतु में गुणन करते हैं। अगला सवाल है मलेरिया। मलेरिया प्रोटोजोआ द्वारा होता है तथा कीट द्वारा फैलता है। मलेरिया प्रोटोजोआ से होता है लेकिन फैलता किससे है? कीट द्वारा। सूर्य का प्रकाश, वायु इत्यादि अक्षय ऊर्जा का स्रोत है। अक्षय ऊर्जा का स्रोत सूर्य का प्रकाश और वायु है।
तापीय शक्ति संयंत्रों में विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने में जीवाश्म यानी कोयला का उपयोग होता है। तापीय शक्ति संयंत्र में विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने में जीवाश्म यानी कोयला का उपयोग होता है। अगला सवाल है, मृत वनस्पति के धीमे प्रक्रम द्वारा कोयले में परिवर्तन को कार्बनीकरण कहते हैं। कार्बनीकरण किसे कहते हैं? तो मृत वनस्पति के धीमे प्रक्रम द्वारा कोयले में परिवर्तन को कार्बनीकरण कहते हैं। अगला है कोल, कोलतार और कोल गैस कोयला से प्राप्त किया जाता है। कोल, कोलतार और कोल गैस कोयला से प्राप्त किया जाता है। कीटों को भगाने के लिए उपयोग किए जाने वाले नैप्थलीन की गोलियां कोलतार से प्राप्त की जाती है। नैप्थलीन की गोलियां किससे? कोलतार से प्राप्त की जाती है। कोलतार के स्थान पर पेट्रोलियम उत्पादन बिटुमेन, बिटुमेन का भी उपयोग किया जाता है। पेट्रोल का उपयोग हल्का चलने वाला गाड़ी, डीजल का उपयोग भारी मोटर वाहन में किया जाता है। पेट्रोल का उपयोग जो है हल्का चलने वाले गाड़ी में और डीजल का उपयोग भारी मोटर वाहन में किया जाता है। पेट्रोल का निर्माण समुद्र में रहने वाले जीव से होता है। पेट्रोल का निर्माण समुद्र में रहने वाले जीव से। विश्व का सबसे पहला तेल कुआं पेंसिल्वेनिया अमेरिका में अठारह सौ उनसठ में हुआ था। पेंसिल्वेनिया अमेरिका में है, अठारह सौ उनसठ में इसका स्थापना हुआ था। ये विश्व का सबसे पहला तेल कुआं है। पेट्रोलियम या कोयला को काला सोना कहते हैं। काला सोना किसे कहते हैं? पेट्रोलियम या कोयला को। सबसे ज्यादा ऊष्मीय मान किसका होता है? गैस का, फिर द्रव का, फिर ठोस का। गैस, द्रव और ठोस सबसे ज्यादा ऊष्मीय मान को क्रम में आपको देखेंगे। और सबसे ज्यादा ज्वलन ताप होता है ठोस का, फिर द्रव का, फिर गैस का सबसे ज्यादा ज्वलन ताप होता है। मैग्नीशियम जल, मैग्नीशियम जल, मैग्नीशियम ऑक्साइड प्लस ऊष्मा प्लस प्रकाश देता है। क्या देता है? प्रकाश। वह न्यूनतम ताप जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है उस ताप का ज्वलन ताप कहलाता है। वह ताप जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है उस ताप का ज्वलन ताप कहलाता है। माचिस पर पहले एंटीमनी ट्राइसल्फेट, पोटेशियम क्लोरेट और श्वेत फास्फोरस का मिश्रण होता था। माचिस पर पहले एंटीमनी ट्राइसल्फेट, पोटेशियम क्लोरेट और श्वेत फास्फोरस का मिश्रण होता था। अगला प्रश्न है कि वर्तमान में माचिस पर केवल एंटीमनी ट्राइसल्फेट और पोटेशियम क्लोरेट का लगा होता है अभी वर्तमान में। पहले होता था श्वेत फास्फोरस भी, अब नहीं होता है। जबकि माचिस के रगड़ने वाले सतह पर, जबकि माचिस के रगड़ने वाले सतह पर कुछ कांच एवं लाल फास्फोरस होता है, कांच एवं लाल फास्फोरस। ताप में वृद्धि या रगड़ होने पर लाल फास्फोरस श्वेत फास्फोरस में परिवर्तित हो जाता है। ताप में वृद्धि या रगड़ होने पर लाल फास्फोरस श्वेत फास्फोरस में परिवर्तित हो जाता है।
आग बुझाने वाले कार्य वायु का प्रवाह काटना या ईंधन का ताप कम करना या दोनों होता है। आग बुझाने वाले का कार्य वायु का प्रवाह काटना या ईंधन का ताप कम करना दोनों या फिर दोनों होता है। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है एक सौ बहत्तर कि सभी प्रकार के आग को बुझाने में कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उपयोग किया जाता है। सभी प्रकार के आग को बुझाने में। दहन प्रक्रिया में सबसे गर्म भाग बाहर होता है, फिर मध्य भाग होता है, फिर आंतरिक भाग होता है। और रंग रंग सबसे ज्यादा बाहरी भाग का नीला होता है, उसके बीच का भाग पीला होता है और नीचे का भाग काला होता है, है ना। उष्मीय मान का एसआई मात्रक kilo joule per kilogram, kilo joule per kilogram होता है। सल्फर एवं नाइट्रोजन के ऑक्साइड के कारण अम्लीय वर्षा होती है। सल्फर एवं नाइट्रोजन के ऑक्साइड के कारण अम्लीय वर्षा होती है। ज्वलनशील पदार्थ का उष्मीय मान ज्यादा और ज्वलन ताप का कम होना चाहिए। ज्वलनशील पदार्थ का उष्मीय मान ज्यादा तथा ज्वलन ताप का मान कम होना चाहिए। किसी व्यक्ति के कपड़ा में आग लगने की स्थिति में उसे कंबल से ढकना चाहिए, न कि अग्निशामक का उपयोग। उसमें उपस्थित अम्ल क्षार त्वचा के लिए हानिकारक होता है। वनों उन्मूलन का अर्थ वनों के स्थान पर आवास या फिर अन्य कार्य का होना है। वनों उन्मूलन का अर्थ कि वन के स्थान पर आवास का होना या फिर और भी कार्य करना। वनों उन्मूलन से भूजल स्तर में कमी आ रही है। वन उन्मूलन से वन्य जंतु अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान, जैव मंडल संरक्षित क्षेत्र इत्यादि पौधे एवं जंतुओं के लिए संरक्षित एवं सुरक्षित क्षेत्र हैं। याद रहिए, याद रखिएगा कि वन्य जंतु अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान, जैव मंडल संरक्षित क्षेत्र ये सभी जो है पौधे एवं जंतुओं के लिए संरक्षित एवं सुरक्षित क्षेत्र है और ये भी क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में। किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाला पेड़ पौधा और जंतु को क्रमशः वनस्पति जात या प्राणी जात कहते हैं। किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले पेड़ पौधा एवं जंतु को वनस्पति जात या प्राणी जात कहते हैं। जहाँ वन्य प्राणी सुरक्षित और संरक्षित रहता है उन्हें वन्य प्राणी अभ्यारण्य कहते हैं। वन्य प्राणी अभ्यारण्य किसे कहते हैं? तो जहाँ वन्य प्राणी सुरक्षित और संरक्षित रहता है उसे कहते हैं। रेड डाटा पुस्तक में सभी प्रकार के लुप्त प्राय जीव जंतु एवं पेड़ पौधे को रखा जाता है। रेड डाटा पुस्तक में सभी प्रकार के लुप्त प्राय जीव जंतु एवं पेड़ पौधे को रखा जाता है। प्रवासी पक्षी का प्रवास भोजन की कमी एवं बदलते मौसम के कारण होता है। प्रवासी पक्षी का प्रवास जो होता है, प्रवास का मतलब कि एक जगह से दूसरे जगह चला जाना, है ना। प्रवास भोजन की कमी एवं बदलते मौसम के कारण होता है। अगला है प्रत्येक शुक्राणु, प्रत्येक शुक्राणु में कोशिका के समान संघटक पाए जाते हैं। प्रत्येक शुक्राणु में कोशिका के समान संघटक पाए जाते हैं।
जनन कोशिका में उपस्थित एक्स वाई या एक्स एक्स गुणसूत्र का आकार एक्स बड़ा होता है वाई से, एक्स बड़ा होता है वाई से जनन कोशिका में। अगला है शुक्राणु की तरह अंडाणु भी एकल कोशिका का बना होता है। शुक्राणु के तरह अंडाणु भी एकल कोशिका का ही बना होता है। परखनली शिशु में निषेचन बाहर और विकास अंदर होता है। परखनली शिशु में निषेचन बाहर होता है और विकास जो है अंदर होता है। निषेचन के परिणाम स्वरूप युग्मनज बनता है यानी जायगोट बनता है जो विकसित होकर भ्रूण में परिवर्तित हो जाता है। निषेचन के परिणाम स्वरूप जायगोट बनता है जो डेवलप होकर भ्रूण बनता है। भ्रूण के कोशिका में विभाजन के परिणाम स्वरूप अंग का निर्माण पूरा होता है। भ्रूण के कोशिका में विभाजन के परिणाम स्वरूप क्या होता है? अंग का निर्माण होता है। टेडपोल का वयस्क मेढक में रूपांतरण कायांतरण कहलाता है। टेडपोल मेढक का जो बच्चा जब जन्म लेता है उसको कहते हैं टेडपोल, है ना। जब वो बड़ा होता है तो मेढक बनता है और इसी रूपांतरण को कायांतरण कहते हैं। क्या कहते हैं? कायांतरण। टेडपोल से मेढक में रूपांतरण के लिए जल में आई टू की उपस्थिति अनिवार्य है। आई टू की उपस्थिति अनिवार्य है और ये आई टू जो है टेडपोल से मेढक रूपांतरण के लिए जल में जो है इसकी उपस्थिति बहुत जरूरी है। अगला है अमीबा। अमीबा एक कोशिकीय जीव है। अमीबा एक कोशिकीय है। अमीबा में द्विखंडन होता है। अमीबा में द्विखंडन होता है। किसी समरूप कोशिका से किसी खास अंग या का या संपूर्ण शरीर का विकास कृत्रिम रूप से क्लोनिंग कहलाता है। क्लोनिंग किसे कहते हैं? तो किसी समरूप कोशिका से किसी खास अंग का या संपूर्ण शरीर का विकास कृत्रिम रूप से क्लोनिंग कहलाता है। निषेचन के पश्चात जो कोशिका नए जीव का उत्पन्न करता है उसे युग्मनज कहते हैं। निषेचन के बाद जो कोशिका नए जीव उत्पन्न करता है उसे युग्मनज कहते हैं। अगला है किशोर अवस्था को टीनेजर्स कहते हैं। किशोर अवस्था को क्या कहते हैं? टीनेजर्स। लड़कों में बढ़ता हुआ स्वर यंत्र को एडम्स एप्पल कहते हैं। लड़कों में बढ़ता हुआ स्वर यंत्र को क्या कहते हैं? Adam's apple. पुरुष वृषण पुरुष हार्मोन टेस्टोस्टेरोन अंडाशय स्त्री हार्मोन एस्ट्रोजन को उत्पादित करता है। वृषण पुरुष हार्मोन टेस्टोस्टेरोन तथा अंडाशय स्त्री हार्मोन एस्ट्रोजन को क्या करता है? उत्पादित करता है। और ये प्रश्न काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है, है ना। आपको दे दिया जाएगा पुरुष और महिला और बहुत सारे चीज हार्मोन दे दिया जाएगा, आपको मिलान करने के लिए दिया जाएगा। एड्रेनलिन हार्मोन, एड्रेनलिन हार्मोन रक्त में नमक यानी लवण की मात्रा को नियंत्रित करता है, साथ ही क्रोध, चिंता एवं उत्तेजना हृदय भी नियंत्रित करता है। उत्तेजना हृदय को भी एड्रेनलिन हार्मोन। वृद्धि हार्मोन पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। वृद्धि हार्मोन पीयूष ग्रंथि से, इसे मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। मेढक में थायरोक्सिन के स्राव से ही टैडपोल वृद्धि कर पाता है।
टैडपोल जो वृद्धि करता है वो थायरॉक्सिन के स्राव से, और इसके लिए आई टू को होना क्या है, आवश्यक है आई टू का होना। पत्तीदार सब्जियां, गुड़, मांस इत्यादि में लोहा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, यानी आयरन। बल द्वारा किसी वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन लाया जा सकता है बल के द्वारा। घर्षण हमेशा गति के विपरीत दिशा में होता है। घर्षण हमेशा गति के विपरीत में होता है। चुंबक द्वारा लगाया गया बल एक असंपर्क बल का, का उदाहरण है। चुंबक द्वारा लगाया गया बल एक असंपर्क बल का क्या है, उदाहरण है। द्रव तथा गैस बर्तन की दीवार पर दाब डालता है। क्या करता है? द्रव हो या फिर गैस, ये बर्तन की दीवार पर दाब को डालता है। सतह के बीच अनियमितता के कारण घर्षण बल लगता है। सतह के बीच अनियमितता के कारण घर्षण बल लगता है। तरल द्वारा लगाया गया घर्षण बल को कर्षण भी कहते हैं। तरल द्वारा लगाया गया घर्षण बल को कर्षण भी कहते हैं। विद्युत निष्कर्षण में उपयोग होने वाले छड़ को इलेक्ट्रोड कहते हैं। विद्युत निष्कर्षण में उपयोग होने वाले छड़ को इलेक्ट्रोड कहते हैं। जल से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर O2 और H2 gas क्रमशः धन ऋण ध्रुव पर निकलता है। याद रखिएगा, जब जल से विद्युत धारा प्रवाहित होता है तो उसमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन गैस में धन ऋण ध्रुव पर निकलता है। अगला है, सस्ते धातु पर महंगे धातु की परत चढ़ाना ही विद्युत लेपन कहलाता है। सस्ते धातु पर महंगे धातु का लेपन चढ़ाना विद्युत लेपन कहलाता है। आप सुने होंगे कि चांदी का कोई चीज होता है उस पर सोना की पानी चढ़ा दिया जाता है, है ना, तो वो भी एक विद्युत लेपन ही है, है ना। जब ए, जब एम्बर, एम्बर एक प्रकार का रॉड है, जब एम्बर को फर से रगड़ते हैं तो यह स्थिर विद्युत आवेश उत्पन्न करता है। क्या करता है? स्थिर विद्युत आवेश को उत्पन्न करता है। सजातीय आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित और विजातीय आवेश एक दूसरे को आकर्षित करता है। विजातीय आकर्षित करता है और सजातीय प्रतिकर्षित करता है। नेक्स्ट है, विद्युत दर्शी से किसी वस्तु के आवेशित होने का पता लगाया जाता है। विद्युत दर्शी से किसी वस्तु के आवेशित होने का पता लगाया जाता है। विद्युत विसर्जन तड़ित के समय उत्पन्न होता है। विद्युत विसर्जन तड़ित के समय उत्पन्न होता है। दुर्बल भूकंप क्षेत्र को भ्रंश क्षेत्र भी कहते हैं। दुर्बल भूकंप क्षेत्र को भ्रंश क्षेत्र भी कहते हैं और भारत में केंद्रीय हिमालय, समस्त पूर्व कच्छ का रण, राजस्थान तथा सिंध गोमा के मैदान, दक्षिण भारत के कुछ भाग, ये दुर्बल भूकंप क्षेत्र हैं। दुर्बल भूकंप क्षेत्र है ये भारत के। भूपर्पटी भूकंप उत्पन्न करने के लिए उत्तरदायी प्लेट है। भूपर्पटी क्या है? भूकंप उत्पन्न करने के लिए उत्तरदायी प्लेट है। चिकने पृष्ठ से हमेशा नियमित परावर्तन और खुरदरे से अनियमित पृष्ठ से विसरित परावर्तन होता है। चिकने पृष्ठ से नियमित परावर्तन और खुरदरे या अनियमित पृष्ठ से विसरित परिवर्तन होता है।
नेक्स्ट है परितारिका, जो हमारे आंख में होता है। नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा तथा आंख के रंग के लिए उत्तरदायी होता है परितारिका, और ये बीपीएससी शिक्षक में पूछा गया सवाल है, ठीक है, याद रखिएगा। परितारिका नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा तथा आंख के रंग के लिए उत्तरदायी है। देखिए और भी एग्जाम में पूछा गया है, लेकिन फिलहाल जो एग्जाम हुआ है उसमें पूछा गया, इसलिए मैं इसको ज्यादा हाईलाइट कर रही हूँ, है ना। शंकु, शंकु जो तीव्र प्रकाश तथा शल्काएं मंद प्रकाश के लिए सुग्राही होता है। शंकु जो तीव्र प्रकाश तथा शल्काएं मंद प्रकाश के लिए सुग्राही होता है। शंकु रंग के लिए भी उत्तरदायी है। शंकु रंग के लिए भी उत्तरदायी है। तितली के बड़े नेत्र वास्तव में सहसों यानी छोटे नेत्रों से मिलकर बना प्रतीत होता है। तितली के बड़े नेत्र वास्तव में सहसों छोटे नेत्रों से मिलकर बने प्रतीत होते हैं। रात्रि में देखने वाले जंतु के रेटिना में बड़ी संख्या में शल्काएं तथा कम मात्रा में शंकु होता है। इसके विपरीत दिन में देखने वाले जंतु में होता है। याद रखिएगा कि रात्रि में देखने वाले जंतु में रेटिना में बड़ी संख्या में शल्काएं और कम मात्रा में शंकु होता है। इसका विपरीत जो दिन में देखने वाले होते हैं जंतु उसमें भी होता है, है ना, इसके विपरीत होता है। यानी विपरीत कहने का मतलब कि जो दिन में देखने वाले जंतु होते हैं उनमें क्या होता है, शंकु ज्यादा मात्रा में होता है और शल्काएं कम मात्रा में होता है। पदार्थ के अणु में गति के कारण, पदार्थ के अणु में गति के कारण ताप उत्पन्न होता है तथा अणुओं के गतिज ऊर्जा का कारण ऊष्मा उत्पन्न होता है, अणुओं के गतिज ऊर्जा के कारण। अगला सवाल, तापमान बढ़ने से कणों की गतिज ऊर्जा भी बढ़ती है। तापमान बढ़ने से तापमान गतिज ऊर्जा भी बढ़ती है। दो विभिन्न पदार्थ के कणों का स्वतः ही मिलना विसरण कहलाता है। दो विभिन्न पदार्थ के कणों का स्वतः मिलना विसरण कहलाता है। बल लगने पर ठोस टूट सकता है लेकिन इसका आकार नहीं बदलता है, इस गुण को धृष्टता कहते हैं। किसे कहते हैं? बल लगाने पर ठोस टूट सकता है लेकिन इसका आकार नहीं बदलता है, इस गुण को धृष्टता कहते हैं। अत्यधिक रिक्त स्थान के कारण गैसों का विसरण तीव्रता से होता है। गैसों में विसरण तीव्रता से क्यों होता है? क्योंकि अत्यधिक रिक्त स्थान यानी खाली जगह के कारण। किसी ठोस पदार्थ का गलनांक उसके मध्य आकर्षण बल को दर्शाता है। किसी ठोस पदार्थ का गलनांक उसके मध्य आकर्षण बल को दर्शाता है। किसी ठोस के गलने की प्रक्रिया तापमान के समान रहता है। किसी ठोस के गलने की प्रक्रिया में तापमान क्या रहता है? समान रहता है। ठोस के गलने की प्रक्रिया में ऊष्मा का अवशोषण होता है और इस ऊष्मा को गलन या फिर संगलन की प्रसुप्त या फिर गुप्त ऊष्मा कहते हैं। याद रखिएगा कि ठोस के गलने की प्रक्रिया में ऊष्मा का अवशोषण होता है और इस ऊष्मा को गलन या संकलन की प्रसुप्त या फिर गुप्त ऊष्मा कहते हैं।
पदार्थ की अवस्थाएं यानी ठोस, द्रव और गैस दाब और तापमान के द्वारा तय की जाती है। किसी पदार्थ की अवस्था ठोस, द्रव और गैस जो है ये दाब और तापमान के द्वारा तय की जाती है। वन एटमॉस्फेरिक बराबर होता है one point zero one into ten to the power five pascal. One atmospheric बोल बराबर one point zero one into ten to the power five pascal. क्वथनांक, अच्छा पास्कल से हम लोग दाब को मापते हैं, ठीक है। क्वथनांक से कम तापमान पर द्रव के वाष्प में परिवर्तन होने की प्रक्रिया वाष्पीकरण तथा क्वथनांक पर या क्वथनांक से ऊपर वाष्प में बदलना वाष्पन कहलाता है। याद रखिएगा, क्वथनांक से कम तापमान पर द्रव के वाष्प में परिवर्तन होने की प्रक्रिया को वाष्पीकरण तथा क्वथनांक पर या क्वथनांक से ऊपर वाष्प में बदलना वाष्पन कहलाता है। वाष्पीकरण एक सतही प्रक्रिया है वाष्पीकरण। फ्लोरोसेंट ट्यूब नियॉन नियॉन बल्ब में प्लाज्मा होता है। फ्लोरोसेंट ट्यूब और नियॉन बल्ब में प्लाज्मा होता है। कम घनत्व कम ताप पर पदार्थ को ठंडा करने में बीईसी बीईसी तैयार किया जाता है। बीईसी। रंगों को पृथक करने की प्रक्रिया क्रोमेटोग्राफी कहलाती है। रंगों को पृथक करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? क्रोमेटोग्राफी। जिस पदार्थ के क्वथनांक के बीच 25 डिग्री सेल्सियस से कम का अंतर होता है उसे प्रभाजी आसवन विधि से शुद्ध किया जाता है। जिस पदार्थ के क्वथनांक के बीच बीच 25 डिग्री सेल्सियस से कम का अंतर होता है उसे प्रभाजी आसवन विधि से शुद्ध किया जाता है। वायु से विभिन्न गैस तथा पेट्रोलियम उत्पादों को प्रभाजी आसवन विधि से अलग किया जाता है। वायु के विभिन्न गैस तथा पेट्रोलियम उत्पाद को प्रभाजी आसवन विधि से अलग किया जाता है। पदार्थ का वह गुण जिसका अवलोकन एवं वर्णन किया जा सकता है भौतिक गुण कहलाता है। भौतिक गुण किसे कहते हैं? तो भौतिक गुण पदार्थ का वह गुण है जिसका अवलोकन एवं वर्णन किया जा सके, उसे भौतिक गुण कहते हैं। मोमबत्ती जलने में मोमबत्ती जलने में भौतिक और रासायनिक दोनों परावर्तन होता है, भौतिक और रासायनिक दोनों। रॉबर्ट बॉयल रॉबर्ट बॉयल पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने 1661 में तत्व शब्द का प्रयोग किया था। रॉबर्ट बॉयल तत्व शब्द का प्रयोग सबसे पहले किए थे। तत्व की परिभाषा एंटोनी लॉरेंट लेवाजियर ने दिया था और फादर ऑफ केमिस्ट्री भी लेवाजियर को ही कहा गया है। इनका पूरा नाम एंटोनी लॉरेंट लेवोजियर है। बिरानवे तत्व प्राकृतिक में है, ग्यारह तत्व गैस है, दो द्रव अवस्था में पाया जाता है। बिरानवे तत्व प्राकृतिक है, ग्यारह तत्व जिसमें ग्यारह तत्व गैस है, दो तत्व द्रव अवस्था में पाया जाता है। अब है H2S। H2S एक रंगीन गैस है जिसमें सड़े हुए अंडे के जैसा गंध होता है।
यौगिक को एकल रासायनिक या फिर वैद्युत रासायनिक प्रतिक्रिया द्वारा पृथक किया जाता है। यौगिक को रासायनिक या वैद्युत रासायनिक प्रतिक्रिया द्वारा पृथक किया जाता है। निलंबन के कणों को आंखों से देखा जा सकता है। निलंबन के कणों को आंखों से देखा जा सकता है। केवल विसमांगी मिश्रण ही टिंडल प्रभाव को दर्शाता है। विसमांगी मिश्रण, विसमांगी मिश्रण और समांगी मिश्रण क्या होता है? समांग, सम मतलब होता है बराबर। जैसे कि नमक और नमक नमक को पानी में जब घोल दीजिएगा तो पूर्णतः वो मिल जाएगा, है ना। लेकिन वही अगर चावल में दाल को मिक्स कर दीजिएगा तो पूर्णतः घुलेगा नहीं, तो वो भी समांगी हो जाएगा, है ना। परमाणु त्रिज्या को नैनोमीटर के मापा जाता है। परमाणु त्रिज्या को किससे मापते हैं? नैनोमीटर से। हाइड्रोजन परमाणु की त्रिज्या टेन का पावर इनवर्स टेन मीटर होती है। हाइड्रोजन परमाणु की त्रिज्या ten inverse ten metre. Dalton ऐसे प्रथम वैज्ञानिक थे जिन्होंने तत्वों के प्रतीक का प्रयोग अत्यंत विशिष्ट अर्थ में किया है। डाल्टन ऐसे प्रथम वैज्ञानिक थे जिन्होंने तत्वों के प्रतीकों का प्रयोग अत्यंत विशिष्ट अर्थ में किया है। तत्व के प्रतीक का सुझाव बार्जेलियस ने दिया था। तत्व के जैसे कि हाइड्रोजन का हम लोग लिखते हैं, हाइड्रोजन हो गया, हीलियम हो गया, ऐसे ही लिखते हैं ना हीलियम का, हीलियम हो गया, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, बेरिलियम सब लिखते हैं ना। तो ये जो प्रतीक है आपका, ये सभी प्रतीक का सुझाव बार्जेलियस ने दिया था। अवोगाड्रो संख्या एन ए से निरूपित किया जाता है। एवोगाड्रो संख्या को अब अवोगाड्रो संख्या को एन ए से निरूपित करते हैं और एन ए यानी कि अवोगाड्रो संख्या बराबर होता है six point zero two two into ten to the power twenty three अणु या परमाणु या फिर आयन भी बोल सकते हैं, और आयन बराबर होता है बाईस दशमलव चार लीटर। सर्वप्रथम अणु तथा मोल शब्द का प्रतिपादन विल्हेम ओस्टवाल्ड ने दिया था। सबसे पहले अणु तथा मोल शब्द का प्रतिपादन विल्हेलम ओस्टवाल्ड ने दिया था। परमाणु अविभाज्य न होने का प्रमाण स्थिर विद्युत तथा विद्युत चालन की स्थिति से मिलता है। उसके बाद है कि जो आपका नेक्स्ट है, परमाणु अविभाज्य न होने का प्रमाण स्थिर विद्युत और विद्युत चालन की स्थिति से मिलता है, आपने देख लिया। प्रोटॉन का खोज कैनाल रे के रूप में गोल्डस्टीन ने अठारह सौ छियासी में किया था। प्रोटॉन का खोज कैनाल रे के रूप में गोल्डस्टीन ने, और परंतु बाद में इसकी व्याख्या प्रोटॉन के रूप में रदरफोर्ड ने किया बाद में। जे जे थॉम्सन ये पहले वैज्ञानिक थे जिसने परमाणु मॉडल दिया था। जे जे थॉम्सन ने परमाणु मॉडल को दिया था। इलेक्ट्रॉन का खोज के कारण 1905 में थॉम्सन को नोबेल पुरस्कार मिला था 1905 में। परमाणु उदासीन होता है। परमाणु कैसा होता है? उदासीन होता है, इसके बारे में थॉम्सन ने बताया था। रदरफोर्ड को नाभिकीय भौतिक का जनक माना जाता है। रदरफोर्ड को नाभिकीय भौतिक का जनक माना जाता है।
रदरफोर्ड ने ही बताया कि परमाणु की त्रिज्या नाभिक की त्रिज्या का 10 का पावर 5 गुना बड़ा होता है। किसने? रदरफोर्ड ने बताया कि जो परमाणु की त्रिज्या होती है ना, वो नाभिक त्रिज्या का दस बटा दस का पावर पाँच गुना होती है। परमाणु की स्थिरता की व्याख्या नील्स बोर ने किया था। परमाणु की स्थिरता का व्याख्या नील्स बोर। संयोजकता परमाणु की संयोजन शक्ति कहलाता है। संयोजकता परमाणु की संयोजन शक्ति कहलाता है। रदरफोर्ड ने परमाणु की तुलना सौर परिवार से किया है। रदरफोर्ड ने परमाणु की तुलना किससे किया है? सौर परिवार से। रॉबर्ट हुक ने कार्क से मृत तथा ल्यूवेनहॉक ने तालाब से जीवित कोशिका का खोज किया। रॉबर्ट हुक ने कार्क से मृत कोशिका का और ल्यूवेनहॉक ने तालाब से जीवित कोशिका का खोज किया। रक्त का पंप हृदय करता है। रक्त का पंप हृदय करता है। उसके बाद है प्लाज्मा झिल्ली, केंद्रक तथा कोशिका द्रव सभी कोशिका का प्रमुख अवयव है। कोशिका का प्रमुख अवयव प्लाज्मा झिल्ली, केंद्रक, कोशिका द्रव सभी हैं। कोशिका झिल्ली को वर्णोत्मात्मक पारगम्य झिल्ली भी कहते हैं। वर्णोत्मात्मक पारगम्य झिल्ली भी कहते हैं कोशिका झिल्ली को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल के अणुओं की गति जब वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली द्वारा हो तो उसे परासरण कहते हैं। परासरण किसे कहते हैं? तो जल के अणु की गति जब वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली के द्वारा होता है तो उसे परासरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अल्प परासरण। अल्प परासरण कोशिका फूल जाएगी, अल्प परासरण कोशिका फूल जाएगी उसे अल्प परासरण कहेंगे। समपरासरण क्या होता है? इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, उसे समपरासरण कहेंगे। और अति परासरण मतलब कोशिका चिपक जाएगी, अति परासरण में कोशिका चिपक जाती है। एक कोशिकीय अवायवीय जीव अधिकांश पादप कोशिका परासरण द्वारा जल ग्रहण करता है। एक कोशिकीय अवायवीय जीव अधिकांश पादप कोशिका परासरण द्वारा क्या करता है? जल ग्रहण। प्लाज्मा झिल्ली लचीली होती है जो लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। प्लाज्मा झिल्ली लिपिड प्रोटीन की बनी होती है। अमीबा अनेक एक कोशिकीय जीव अपना भोजन एंडोसाइटोसिस विधि द्वारा करता है। याद रखिएगा जो अमीबा होता है, अमीबा तथा अनेक जो कोशिकीय जीव होते हैं वो अपना भोजन एंडोसाइटोसिस विधि द्वारा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 279 है कि कोशिका झिल्ली सहित अन्य पदार्थ का संकुचन जीव द्रव संकुचन कहलाता है। कोशिका झिल्ली सहित अन्य पदार्थ का संकुचन जीव द्रव संकुचन कहलाता है। कोशिका विभाजन के समय क्रोमोसोम दिखाई देता है। डीएनए के क्रियात्मक खंड को जीन कहते हैं। डीएनए के क्रियात्मक खंड को जीन कहते हैं। और अस्पष्ट केंद्रक में केवल क्रोमेटिन पदार्थ होता है जिसे केंद्रकाय कहते हैं। केंद्रकाय किसे कहते हैं? तो अस्पष्ट केंद्रक में केवल क्रोमेटिन पदार्थ होता है जिसे केंद्रकाय कहते हैं। जिस कोशिका में केंद्रक झिल्ली होता है उसे यूकैरियोटिक कहते हैं। जिसमें केंद्रक झिल्ली होगा उसे क्या कहेंगे? यूकैरियोटिक।
कोशिका द्रव प्लस केंद्रक द्रव मिलके बनता है जीव द्रव। कोशिका द्रव और केंद्रक द्रव मिलके क्या बनता है? जीव द्रव बनता है। यकृत विष तथा दवा का निराकरण करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यकृत विष तथा दवा का निराकरण करने में। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में संश्लेषित पदार्थ गोल्जी उपकरण में जमा रहता है। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में संश्लेषित पदार्थ गोल्जी उपकरण में क्या रहता है? जमा रहता है। लाइसोसोम में उपस्थित एंजाइम का निर्माण इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में होता है। जो लाइसोसोम में एंजाइम होता है उसका निर्माण इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से होता है। माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का बिजली घर होता है। पावर हाउस ऑफ कहते हैं इसको, पावर हाउस कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को। इसमें दोहरी झिल्ली होती है, दोहरी झिल्ली। प्रोकैरियोटिक कोशिका में किसी भी प्रकार की झिल्ली नहीं होता है। प्रोकैरियोटिक में कोई भी झिल्ली नहीं होता है। प्रोकैरियोटिक कोशिका में क्रोमोसोम के स्थान पर न्यूक्लिक अम्ल होता है। प्रोकैरियोटिक कोशिका में क्रोमोसोम के स्थान पर क्या होता है? न्यूक्लिक अम्ल। इसमें केवल राइबोसोम अंगक के रूप में होता है। राइबोसोम क्या होता है? अंगक के रूप में होता है प्रोकैरियोटिक में। कोशिका के अंदर विषैले पदार्थ का निराकरण चिकनी अंतर्द्रव्यी जालिका द्वारा होता है। कोशिका के अंदर विषैले पदार्थ का निराकरण चिकनी अंतर्द्रव्यी जालिका द्वारा होता है। गोल्जी उपकरण। गोल्जी उपकरण सरल संकरा को जटिल संकरा में बदलता है। गोल्जी उपकरण क्या करता है? सरल संकरा को जटिल संकरा में बदलता है। एक मिनट रुकिए थोड़ा सा इसको। गोल्जी उपकरण। गोल्जी उपकरण परीक्षण सिल्वर नाइट्रेट के साथ किया जाता है। गोल्जी उपकरण का परीक्षण सिल्वर नाइट्रेट के साथ किया जाता है। रक्त ऑक्सीजन, भोजन, हार्मोन और अपशिष्ट पदार्थ का वहन करता है। रक्त जो है वो ऑक्सीजन का, भोजन का, हार्मोन का और भी अपशिष्ट पदार्थ का वहन करता है। रक्त फ्लोएम तथा पेशी ऊतक का उदाहरण है। रक्त फ्लोएम तथा पेशी ऊतक का। विभाज ऊतक ऊतक में रसधानी नहीं होता है। विभाजक ऊतक में रसधानी नहीं होता है। स्क्लेरेन्काइमा की भित्ति लिग्निन के कारण कठोर होता है। जो स्क्लेरेन्काइमा की भित्ति होती है वो कठोर क्यों होती है? लिग्निन के कारण। वाष्पोत्सर्जन की क्रिया रंध्र के द्वारा होता है। वाष्पोत्सर्जन की क्रिया रंध्र द्वारा होता है। पैरेन्काइमा भोजन का संग्रह करता है। पैरेन्काइमा भोजन का संग्रह करता है। फ्लोएम रेशा को छोड़कर सभी जीवित होता है। फ्लोएम रेशा को छोड़कर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरल संयोजी ऊतक एक प्रकार का रक्त है। तरल संयोजी ऊतक क्या है? एक प्रकार का रक्त है। जो भी पदार्थ शरीर में प्रवेश करता है वह एपिथेलियम के परत में से अवश्य गुजरता है। एपिथेलियम परत से कौन गुजरेगा? जो पदार्थ शरीर में प्रवेश करेगा वो एपिथेलियम परत से जरूर गुजरेगा।
आहार नाल और मुंह के स्तर सल्की एपिथेलियम से ढका होता है। आहार नाल और मुंह के स्तर सल्की एपिथेलियम से ढका होता है। जहां पचित भोजन का अवशोषण तथा स्राव होता है वहां का भीतरी स्तंभ स्तंभाकार एपिथेलियम से बना होता है। जहां पाचित भोजन का अवशोषण स्राव होता है वहां का भीतरी स्तर स्तंभाकार एपिथेलियम का बना होता है, एपिथेलियम का। अगला क्वेश्चन है, प्लाज्मा रक्त, गैस, शरीर के पचे हुए भोजन, हार्मोन और उत्सर्जी पदार्थ का संवहन या परिवहन करता है। संवहन या परिवहन करता है। प्लाज्मा रक्त, गैस, शरीर के पचे हुए भोजन, हार्मोन और उत्सर्जी पदार्थ का संवहन या परिवहन करता है। एरिओलर संयोजी, नाम सुने होंगे, एरिओलर संयोजी ऊतक अंगों के भीतर खाली स्थान को भरता है। अस्थायी ऊतक विभाज्य ऊतक का एक प्रकार होता है जो विभाजन की क्षमता खो चुका होता है। अस्थायी ऊतक विभाज्य ऊतक का एक प्रकार होता है जो विभाजन की क्षमता को क्या करता है, खो चुका होता है। तने की परिधि पार्श्व विभाज्य ऊतक का कारण बढ़ता है। तने की परिधि पार्श्व विभाज्य ऊतक के कारण बढ़ता है। वाहिनिकाएं में छिद्रिल कोशिकाएं भित्ति नहीं होता है। वाहिनिकाएं में छिद्रिल कोशिका भित्ति नहीं होता है। बाह्य त्वचा का कार्य प्रतिकूल परिस्थितियों से बचाव, गैसों का विनियमन, वाष्पोत्सर्जन है। बाह्य त्वचा का कार्य क्या है? प्रतिकूल प्रतिकूल परिस्थिति से बचाव, गैसों का विनियमन, वाष्पोत्सर्जन है। पेशीय ऊतक में संकुचनशील प्रोटीन पाया जाता है। पेशीय ऊतक में संकुचनशील प्रोटीन पाया जाता है। सहचर कोशिका में परिपक्वता के समय केंद्रक लोप हो जाता है। केंद्रक कब लोप हो जाएगा? तो सहचर कोशिका में परिपक्वता के समय केंद्रक लोप हो जाता है। अगला है, मरुस्थलीय पौधा में जल ह्रास की दर में कमी क्यूटिल, क्यूटिल यानी कि उपत्वचा से होता है। मरुस्थलीय पौधा में जल की कमी की दर में, जल के ह्रास की दर में कमी क्यूटिल यानी उपत्वचा से होता है। कार्क कोशिका में सुबेरिन के कारण जल तथा गैस की पारगम्यता समाप्त हो जाती है। कार्क कोशिका में सुबेरिन के कारण जल तथा गैस की पारगम्यता समाप्त हो जाती है। जिम्नोस्पर्म में जल संवहन ऊतक वाहिनिया वाहिनिकाओं में पाया जाता है। जिम्नोस्पर्म में जल संवहन ऊतक वाहिनिका में पाया जाता है, जल संवहन ऊतक। अरस्तु ने जीवों का वर्गीकरण उनके स्थल, जल और वायु में रहने के आधार पर किया है अरस्तु ने। जैव विकास की अवधारणा सर्वप्रथम अठारह सौ उनसठ में डार्विन ने अपनी पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में दिया था। ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक डार्विन की है जिसमें जैव विकास की अवधारणा दिया गया है।
वर्गीकरण की आधारभूत जाति ही है, वर्गीकरण की आधारभूत इकाई जाति है। कवक विषमपोषी यूकैरियोटिक जीव है। कवक, कवक क्या है? विषमपोषी यूकैरियोटिक जीव है। लाइकेन सहजीवी कवक एवं शैवाल के बीच पाया जाता है। लाइकेन कवक, लाइकेन सहजीवी कवक एवं शैवाल के बीच पाया जाता है। ब्रायोफाइटा वर्ग के पौधा में संवहन के लिए विशिष्ट ऊतक नहीं पाया जाता है। आर्थ्रोपोडा जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ है आर्थ्रोपोडा। इसमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। आर्थ्रोपोडा में खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। आर्थ्रोपोडा में रुधिर वाहिकाएं नहीं बहता है। आर्थ्रोपोडा में रुधिर वाहिका में नहीं बहता है। मोलस्का जंतु जगत का दूसरा सबसे बड़ा संघ है। मोलस्का जंतु जगत का दूसरा सबसे बड़ा संघ है। इसमें खुला संवहन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र दोनों पाया जाता है। खुला संवहन तंत्र और उत्सर्जन तंत्र पाया जाता है। इकाइनोडर्मेटा ये समुद्री जीव है, जैसे कि अर्चिल, स्टारफिश इत्यादि इकाइनोडर्मेटा है। उभयचर में बाह्य कंकाल नहीं पाया जाता है, जैसे मेढक हो गया, सैलामेंडर, टोड, ये सभी उभयचर प्राणी हैं। इसमें साल्क नहीं पाया जाता है, साल्क। इकाइनोडर्मेटा में चलने के लिए नालपाद होता है। नालपाद किसमें होता है? इकाइनोडर्मेटा में चलने के लिए। सिलेंट्रेटा में वास्तविक अंग नहीं पाया जाता है। सिलेंट्रेटा में वास्तविक अंग नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है गति की परिभाषा तथा समीकरण गैलीलियो ने दिया था। गति की परिभाषा तथा समीकरण गैलीलियो ने दिया था। गति का नियम न्यूटन ने दिया था। गति का नियम न्यूटन ने। अनंत तल पर कोई पिंड उतनी ही ऊंचाई तक जाता है जितना ऊंचाई से छोड़ा गया हो। याद रखिएगा कि अनंत तल पर कोई पिंड उतनी ही ऊंचाई तक जाता है जितना ऊंचाई से छोड़ा गया हो। गोली की गति को बदलने के लिए असंतुलित बाह्य बल तथा गोली की गति को एक रूप बनाए रखने के लिए संतुलित बल की आवश्यकता होती है। गोली की गति को बदलने के लिए असंतुलित बाह्य बल और गोली की गति को एक रूप बनाए रखने के लिए संतुलित बल की आवश्यकता होती है। सर्वप्रथम 1640 में गैलीलियो ने लोलक घड़ी का आविष्कार किया था। गैलीलियो ने सर्वप्रथम गैलीलियो ने ही सभी ग्रहों के बारे में बताया कि वह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है, न कि पृथ्वी का। ये गैलीलियो ने सबसे पहले बताया था कि सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है, न कि पृथ्वी का। द्रव्यमान, द्रव्यमान किसी वस्तु के जड़त्व को मापता है। द्रव्यमान क्या करता है? किसी वस्तु के जड़त्व को मापता है। संवेग के बारे में न्यूटन ने सबसे पहले संवेग के बारे में बताया। विस्थापन जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टी, सॉरी विस्थापन जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टी हो तो समान वेग क्या होगा? समान वेग होगा। यानी विस्थापन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टी स्क्वायर तो एक समान त्वरण होगा, एक समान त्वरण होगा।
किसी निश्चित बल के लिए द्रव्यमान त्वरण के व्युत्क्रमानुपाती होता है। किसी निश्चित बल के लिए द्रव्यमान त्वरण के व्युत्क्रमानुपाती होता है। नेक्स्ट है मकर ध्वज। मकर ध्वज के रूप में एच जी एस को जाना जाता है। एच जी एस को जाना जाता है यानी एच जी एस को जाना जाता है यानी मरकरी सल्फाइड जाना जाता है नाम से, मरकरी सल्फाइड। सोना की शुद्धता मापने के लिए आर्किमिडीज के नियम का उपयोग किया जाता है। सोना की शुद्धता मापने के लिए आर्किमिडीज के नियम का उपयोग किया जाता है। जूल ने ऊर्जा संरक्षण के नियम को प्रयोगात्मक रूप से सत्यापित किया, उष्मा के यांत्रिक तुल्यांक के मान का खोज किया। किसने? तो याद रखिएगा, जूल ने ऊर्जा संरक्षण के नियम को प्रयोगात्मक रूप से सत्यापित भी किया और उष्मा के यांत्रिक तुल्यांक के मान की खोज भी किया। स्लिंकी एक प्रकार का पतला स्प्रिंग होता है स्लिंकी। गुरुत्वीय बल द्वारा किया गया कार्य अंतिम एवं प्रारंभिक ऊंचाई के अंतर पर निर्भर करता है। गुरुत्वीय बल द्वारा किया गया कार्य अंतिम एवं प्रारंभिक ऊंचाई के अंतर पर निर्भर करता है। ध्वनि तरंग कंपन द्वारा उत्पन्न होता है, जो एक प्रकार का यांत्रिक ऊर्जा का रूप है। ध्वनि तरंग यांत्रिक ऊर्जा का, क्योंकि ये कंपन से उत्पन्न होता है। ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। ध्वनि संचरण के लिए हच हच ने प्रकाश विद्युत प्रभाव का खोज किया, जिसकी व्याख्या आइंस्टाइन ने किया था। हच ने प्रकाश विद्युत प्रभाव का खोज किया और व्याख्या आइंस्टाइन ने किया। एकल आवृत्ति की ध्वनि को टोन कहते हैं। टोन किसे कहते हैं? एकल आवृत्ति की ध्वनि को टोन कहते हैं। और स्वर क्या होता है? अनेक आवृत्तियों की ध्वनि को स्वर कहते हैं। किसी एकांक क्षेत्रफल से एक सेकेंड में गुजरने वाली ऊर्जा को ध्वनि की तीव्रता कहते हैं। ध्वनि की तीव्रता किसे कहते हैं? तो किसी एकांक क्षेत्रफल से एक सेकेंड में गुजरने वाली ऊर्जा को ध्वनि की तीव्रता कहते हैं। पांच वर्ष से कम आयु के बच्चों को कुत्ता 25 किलो हर्ट्ज तक ध्वनि सुन सकता है। पांच वर्ष से कम के बच्चे तथा कुत्ता 25 किलो हर्ट्ज तक की ध्वनि को सुन सकता है, है ना। चूहा तथा चमगादड़ पराध्वनि उत्पन्न कर सकता है और यह सुन भी सकता है। चूहा और चमगादड़ पराध्वनि उत्पन्न को। पराध्वनि का उपयोग धातु के ब्लॉकों में दरारों तथा अन्य दोषों का पता लगाने में किया जाता है। पराध्वनि का उपयोग धातु के ब्लॉक में दरार तथा अन्य दोष का पता लगाने में किया जाता है। आंतरिक कर्ण में कर्णवर्त द्वारा दाब परिवर्तनीय हो दाब परिवर्तनीयता को विद्युत संकेतों में परिवर्तित कर दिया जाता है। कह रहा है कि जो आंतरिक कर्ण में कर्णावर्त द्वारा दाब परिवर्तनीय को विद्युत संकेत में परिवर्तित कर दिया जाता है।
विक्षोभ गमन। विक्षोभ गमन के कारण ध्वनि वायु में गमन करता है। विक्षोभ गमन के कारण क्या होता है? जो ध्वनि होता है वो वायु में गमन करता है। कुछ प्रकार के कैंसर अनुवांशिकी और अपसमानता के कारण होता है। कुछ प्रकार के जो कैंसर होते हैं वो जेनेटिक अपसमानता के कारण भी होता है। वायरस से होने वाले सामान्य रोग खांसी है, जुकाम, इन्फ्लुएंजा, डेंगू और एड्स। खांसी, जुकाम, इन्फ्लुएंजा, डेंगू, एड्स ये सभी वायरस से होने वाले सामान्य रोग हैं। टाइफाइड, हैजा, क्षय रोग एंथ्रेक्स बैक्टीरिया से होता है। एंथ्रेक्स बैक्टीरिया से टाइफाइड, हैजा, क्षय रोग होता है। स्टेफाइलोकोकाई बैक्टीरिया मुहासे का कारण होता है। मुहासे का कारण कौन सा बैक्टीरिया है? स्टेफाइलोकोकाई। प्रोटोजोआ ट्रेपोनोसोमा निद्रालु रोग का कारक है। निद्रालु रोग का कारक प्रोटोजोआ है जिसका नाम है ट्रोपोनोसोमा। लिस्मेनिया कालाजार का कारक है लिस्मेनिया। कवक बैक्टीरिया के कोशिका भित्ति बनाने की क्षमता को खत्म करता है, इसीलिए इसका उपयोग एंटीबायोटिक बनाने में किया जाता है। कवक का उपयोग एंटीबायोटिक में क्यों करते हैं? क्योंकि ये बैक्टीरिया की कोशिका भित्ति बनाने की क्षमता को समाप्त करता है, इसीलिए। विषाणु एक ऐसा कोई पदार्थ या गुण नहीं होता है जिससे इसका एंटीबायोटिक बनाया जा सके। विषाणु में ऐसा कोई पदार्थ गुण नहीं होता है जिससे इसका एंटीबायोटिक बनाया जा सके। नई कोशिका के बनने के प्रक्रम में शोध कहते हैं। नई कोशिका के बनने के प्रक्रम को शोध कहते हैं। हेपेटाइटिस के ही कुछ वायरस से पीलिया रोग भी होता है। हेपेटाइटिस के कुछ, अच्छा जब देखते होंगे कि पीलिया यानी जॉन्डिस जो होता है वो काफी लंबे समय तक चलता है और ये ज्यादा हो जाता है, बहुत ज्यादा हो जाता है, तो फिर जाके वो जो है हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस वायरस जो है इसमें पनप जाता है और हेपेटाइटिस होता है। ये हेपेटाइटिस और हैजा दूषित दूषित जल से होता है। हेपेटाइटिस और हैजा दूषित जल से होता है। शुक्र और मंगल ग्रहों के वायुमंडल में पंचानवे से संतानवे प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड होता है। शुक्र और मंगल ग्रह के वायुमंडल में पंचानवे से संतानवे परसेंट क्या होता है? Carbon dioxide. बहुत से समुद्री जीव जल में घुले कार्बोनेट से अपना कवच बनाते हैं। बहुत से समुद्री जीव। वायु उष्मा और विद्युत का कुचालक है। वायु विद्युत, वायु जो है उष्मा और विद्युत का कुचालक है। चांद पर वायुमंडलीय ताप का रेंज जो है वो 120 से माइनस एक सौ बीस से 110 डिग्री सेल्सियस होता है। चांद का वायुमंडलीय ताप का रेंज माइनस एक सौ बीस से 110 डिग्री सेल्सियस होता है। अब है वायु। वायु की गति दाब प्रवणता पर आधारित है। लाइकेन सल्फर ऑक्साइड की उपस्थिति में वृद्धि नहीं करता है लाइकेन। नाइट्रोजन स्थिरीकरण की प्रक्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में संभव नहीं होता है। नाइट्रोजन स्थिरीकरण की प्रक्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में संभव नहीं होता है। खाद में कार्बनिक पदार्थ की मात्रा अधिक होती है। खाद में अल्प मात्रा में पोषक होता है। खाद में अल्प मात्रा यानी कम मात्रा में। उर्वरक में संतुलित मात्रा में सभी पोषक तत्व होते हैं। उर्वरक में संतुलित मात्रा में।
क्रमिक पूर्व नियोजित तरीका से किया गया खेती फसल चक्र कहलाता है। क्रमिक पूर्व नियोजित तरीका से किया गया खेती फसल चक्र कहलाता है। फसल में कीट को कम करना या बचाव धमक कहलाता है। धमक किसे कहते हैं? तो फसल में कीट को कम करना या बचाव धमक कहलाता है। गाय, गाय यानी कि गाय का साइंटिफिक नाम बॉस इंडिकस है और भैंस का साइंटिफिक नाम बॉस बुटेलियस है। बॉस बुटेलियस भारतीय नस्ल के हैं। विदेशी नस्ल जैसे जर्सी, ब्राउन, स्विस सभी क्या है? विदेशी नस्ल है, जर्सी, ब्राउन, स्विस। देसी नस्ल रेड सिंधी, साहिवाल ये सभी देसी नस्ल है। आयस्टर, आयस्टर का संवर्धन यानी पालन मोतियों को प्राप्त करने के लिए किया जाता है। बिहार दरोगा का पूछा गया क्वेश्चन है। मोरीकल्चर, मोलीकल्चर सहतूत पर रेशम कीट पालन है। मोरीकल्चर सहतूत पर रेशम कीट का पालन। और एक है मैरीकल्चर, मैरीकल्चर समुद्री जीव का संवर्धन है, समुद्री जीव का पालन। कटला मछली जल की सतह से अपना भोजन प्राप्त करता है, कटला मछली। रोहू मछली तालाब के मध्य क्षेत्र से अपना भोजन प्राप्त करता है, रोहू। मृगल तथा कोमल कार्प, मृगल तथा कोमल कार्प तालाब की तली से भोजन प्राप्त करता है, तालाब की तली से। ज्वार बाजरा कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख स्रोत है, ज्वार बाजरा। फूल गोभी में कैल्शियम फास्फोरस का प्रमुख स्रोत है फूल गोभी। पृथ्वी गर्म होती है विकिरण द्वारा और वायुमंडल गर्म होता है पृथ्वी तथा पानी द्वारा परावर्तित विकिरण से। याद रखिएगा कि पृथ्वी जो गर्म होता है वो विकिरण के द्वारा तथा वायुमंडल गर्म होता है पृथ्वी तथा पानी द्वारा परावर्तित विकिरण से। जीवाणु द्वारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्रिया जल तथा ऑक्सीजन की उपस्थिति में संभव नहीं है। जल और ऑक्सीजन की उपस्थिति में नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्रिया संभव नहीं है। वाष्पोत्सर्जन कार्बन चक्र के तहत नहीं आता है। वाष्पोत्सर्जन कार्बन चक्र के तहत नहीं आता है। ओजोन छिद्र का अर्थ ओजोन परत का पतला होना है। ओजोन छिद्र का अर्थ क्या है? ओजोन परत का पतला होना। बंजर सेल पर लाइकेन की वृद्धि के बाद मॉस की वृद्धि होता है। बंजर सेल पर जब लाइकेन वृद्धि करता है उसके बाद इस पर मॉस का वृद्धि होता है। मैग्नीशियम रिबन का दहन श्वेत ज्वाला के साथ होता है। मैग्नीशियम रिबन का दहन श्वेत ज्वाला के साथ होता है। धातु प्लस अम्ल मिलके बनाता है लवण प्लस हाइड्रोजन ऑक्साइड, हाइड्रोजन बनाता है, है ना। लवण प्लस हाइड्रोजन बनाता है धातु और अम्ल मिलके। धातु ऑक्साइड के साथ जब अम्ल को रिएक्शन करवाते हैं तो लवण और हाइड्रोजन ऑक्साइड प्राप्त होता है, लवण और हाइड्रोजन ऑक्साइड। कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ तीव्रता से अभिक्रिया करता है। कैल्शियम ऑक्साइड क्या करता है? जल के साथ तीव्रता से अभिक्रिया करता है। कंपोस्ट का बनना भी एक प्रकार का ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। कंपोस्ट का बनना ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। फेरस सल्फेट के क्रिस्टल को गर्म करने पर यह हरे रंग का फेरिक ऑक्साइड में चेंज होता है। जब फेरस सल्फेट को क्रिस्टल पर गर्म करते हैं, क्रिस्टल पर गर्म करने पर यह फेरिक फेरिक ऑक्साइड में चेंज होता है, फेरिक ऑक्साइड में, है ना। लेड नाइट्रेट, लेड नाइट्रेट को जब गर्म करते हैं, लेड नाइट्रेट को जब गर्म करते हैं तो ये नाइट्रोजन ऑक्साइड का भूरे रंग का धुआं मुक्त करता है, भूरे रंग का। नेक्स्ट है यहाँ आपका ये जो रिएक्शन आप देख रहे हैं ये बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो लेड नाइट, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि लेड नाइट्रेट जो है इसे जब गर्म करते हैं, जब लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं तो गर्म करने के बाद ये विघटित होकर lead monoxide, lead monoxide, lead nitrate oxide और जो ऑक्सीजन है इसका निर्माण करता है। ठीक है, तो याद रखिएगा ये रिएक्शन। सूर्य के प्रकाश में श्वेत रंग का सिल्वर क्लोराइड धूसर रंग का हो जाता है। सूर्य के प्रकाश में श्वेत रंग का सिल्वर क्लोराइड धूसर रंग का हो जाता है। प्रकाश की उपस्थिति में सिल्वर क्लोराइड सिल्वर तथा क्लोरीन में विघटित हो जाता है। प्रकाश की उपस्थिति में सिल्वर क्लोराइड सिल्वर तथा क्लोरीन में विघटित हो जाता है। नेक्स्ट है सिल्वर क्लोराइड और सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग श्याम श्वेत फोटोग्राफ में होता है। सिल्वर क्लोराइड और सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग श्याम श्वेत फोटोग्राफ में होता है और इसमें मुख्य रूप से सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग होता है, सिल्वर ब्रोमाइड का। गति जब द्रव्यमान, गति और द्रव्यमान का अध्ययन काइनेटिक्स कहलाता है। गति और द्रव्यमान का अध्ययन काइनेटिक्स। आयन का आदान प्रदान द्विविस्थापन अभिक्रिया में होता है। आयनों का आदान प्रदान द्विविस्थापन अभिक्रिया में होता है। कॉपर ऑक्साइड से अभिक्रिया करा के काला रंग का कॉपर ऑक्साइड प्राप्त होता है। जब कॉपर को ऑक्सीजन से अभिक्रिया कराएंगे तो काला रंग का कॉपर ऑक्साइड प्राप्त होता है। पुनः कॉपर ऑक्साइड पर हाइड्रोजन गैस प्रवाहित करने पर काली परत भूरे रंग में चेंज हो जाता है। कॉपर ऑक्साइड को जब हाइड्रोजन गैस में प्रवाह करते हैं तो ये काली परत भूरे रंग में चेंज हो जाता है। यह, यह अभिक्रिया प्रत्यावर्ती होता है। कैसा होता है? प्रत्यावर्ती होता है। यहाँ पे कॉपर ऑक्साइड को जब हाइड्रोजन से अभिक्रिया किया गया है तो कॉपर हाइड्रो ऑक्साइड जो है यहाँ पे प्राप्त हुआ है, इसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया। जंग में का जल ऑक्सीजन दोनों जलवाष्प की उपस्थिति में संभव है और यह लालिमा युक्त भूरे रंग का होता है। जंग का जल ऑक्सीजन दोनों जल ऑक्सीजन दोनों के उपस्थिति में संभव है और यह लालिमा युक्त भूरे रंग का होता है। डब्बा बंद खाद्य पदार्थ में नाइट्रोजन, नाइट्रोजन गैस पैक किया जाता है। डब्बा बंद खाद्य पदार्थ में, जैसे कि कोई पैकेट कुरकुरे का ले लीजिए, चिप्स का ले लीजिए, उसमें क्या नाइट्रोजन गैस होता है। अवक्षेपण अभिक्रिया में अविलय लवण होता है। अवक्षेपण अभिक्रिया में अविलय लवण होता है। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में सिल्वर क्लोराइड के स्लेटी सिल्वर, सिल्वर क्लोराइड के अपघटन पर सिल्वर बनने से, बनने से होता है।
सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में सिल्वर क्लोराइड के सेलेटी सिल्वर क्लोराइड के अपघटन पर सिल्वर बनने से होता है। लेड नाइट्रेट के स्थान पर लेड एसीटेट का उपयोग किया जाता है, लेड नाइट्रेट के स्थान पर। नेक्स्ट है डीकन विधि से क्लोराइड का निर्माण किया जाता है, क्लोरीन का निर्माण किया जाता है और ओजोन, उसके बाद हाइड्रोजन परऑक्साइड और आपका नाइट्रस एसिड ऑक्सीकारक तथा अवकारक दोनों होता है। ये सभी क्या होता है? ऑक्सीकारक और अवकारक दोनों होता है। हाइड्रेंजिया, पीटूनिया, जेरानियम जैसे फूलों की पंखुड़ियां का भी अम्ल क्षार सूचक के रूप में उपयोग किया जाता है। हाइड्रेंजिया, पेटूनिया, जेरानियम जैसे कई फूलों की पंखुड़ी का भी प्रयोग जो है वो अम्ल क्षार सूचक के रूप में किया जाता है। वैनिला, प्याज एवं लौंग के तेल का उपयोग गंधीय सूचक के रूप में किया जाता है, किया जाता है। वैनिला, प्याज एवं लौंग के तेल का उपयोग गंधीय सूचक के रूप में किया जाता है। आगे है टू एन ए ओ एच, जब जिंक के साथ ये रिएक्शन करता है तो सोडियम, सोडियम जिंकेट का निर्माण करता है, सोडियम जिंकेट का, है ना। उसके बाद है सी ए सी ओ थ्री, ये क्या है? चूना पत्थर या फिर इसे खरिया या संगमरमर भी कहते हैं सी ए सी ओ थ्री को। जब वर्षा का जल का पीएच मान 5.5 से कम होता है तो वो अम्लीय वर्षा कहलाता है। जब वर्षा जल का पीएच मान 5.5 से कम होता है तो वो अम्लीय वर्षा कहलाता है। शुक्र का वायुमंडल जो है, शुक्र का वायु, शुक्र का वायुमंडल एच टू एस ओ फोर के मोटे श्वेत और पीले बादलों से बना होता है। H two S O four hydro जो है वो सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड के मोटे श्वेत और पीले बादलों से बना होता है। नेटल, नेटल का पौधे के कांटे में फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है, जिसके इलाज के लिए डाक पौधे की पत्ती को रगड़ा जाता है, डाक पौधे की पत्ती को रगड़ा जाता है। क्या है कि साधारण नमक यानी कि एन ए सी एल का कच्चे माल के रूप में एन ए ओ एच तथा N A H C O three, N A H C O three क्या हो जाएगा आपका? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और N A two C O three ये आपका हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट और C A C O C L two hypochlorite जो होता है ये आपका हो जाएगा ब्लीचिंग पाउडर, जिसको ब्लीचिंग पाउडर बोलते हैं। इस सभी का उपयोग किया जाता है, ठीक है। N A two C O three, N A two C O three का उपयोग जल की अस्थायी और अस्थायी कठोरता दोनों को दूर करने में उपयोग किया जाता है एन ए टू सी ओ थ्री का। सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट का उपयोग कहाँ होता है? अस्थायी जल की अस्थायी और अस्थायी कठोरता दूर करने में। दांत का इनामेल सबसे कठोर अंग है जो क्षारीय प्रकृति का होता है, इनामेल। सांद्र हाइड्रोक्लोरिक, सांद्र हाइड्रोक्लोरिक जब सांद्र सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करता है तो पीला हरा प्राप्त होता है, पीला हरा। सोना सबसे अधिक उपयोग में आने वाला तन तथा आघातवर्धनीय तत्व है सोना। क्षारीय धातु मुलायम तथा कम गलनांक का होता है क्षारू क्षारीय, इसीलिए इसे चाकू से काटा जाता है।
सिल्वर एवं गोल्ड अत्यंत अधिक ताप पर भी ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करता है। सिल्वर और गोल्ड अत्यधिक ताप पर भी ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करता है। कभी देखे हैं कि सोना में और चांदी में जंग लगते हुए? नहीं, है ना। सोडियम और पोटेशियम ठंडे, सोडियम और पोटेशियम ठंडे जल के साथ तेजी से अभिक्रिया करता है। मैग्नीशियम ठंडी जल के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, बल्कि गर्म भाप जल के साथ धातु ऑक्साइड, धातु ऑक्साइड जो होता है वो प्रदान करता है, धातु ऑक्साइड कौन? मैग्नीशियम। उसके बाद है आपका पीबी यानी कि सीसा, कॉपर और चांदी साथ में सोना जल के साथ बिल्कुल भी अभिक्रिया नहीं करता है। सीसा हो गया, कॉपर हो गया, सोना, चांदी, ये सभी बिल्कुल अभिक्रिया नहीं करेगा जल से। सबसे कम अभिक्रियाशील वाला धातु स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है, जैसे कि आपका चांदी हो गया, सोना हो गया, प्लेटिनम हो गया और कॉपर हो गया, ये सभी स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है, सबसे कम अभिक्रियाशील वाला धातु। कॉपर और कॉपर और सिल्वर, सिल्वर जो है अपने सल्फाइड एवं ऑक्साइड के रूप में भी संयुक्त अवस्था में पाया जाता है, कॉपर और सिल्वर। अत्यधिक अभिक्रियाशील वाले धातु स्वतंत्र रूप में नहीं पाए जाते हैं, अधिक अभिक्रियाशील वाले धातु स्वतंत्र रूप में नहीं पाए जाते हैं, इसीलिए इसे विद्युत अपघटन विधि द्वारा प्राप्त किया जाता है। जैसे potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, इस सभी को विद्युत अपघटन विधि से प्राप्त करते हैं। अब है जिंक, फिर जिंक के बाद आपका फेरस, फेरस हो जाएगा, लोहा जिसको बोलते हैं, और सीसा। पृथ्वी को भूपर्पटी में यह ऑक्साइड और सल्फाइड तथा कार्बोनेट के रूप में पाया जाता है। जिंक, लोहा और आ, सीसा, ये सभी पृथ्वी को भूपर्पटी में यह ऑक्साइड और सल्फाइड और कार्बोनेट के रूप में पाया जाता है। जिंक हो गया, लोहा, सीसा, कॉपर, कार्बन के उपयोग से अपचयन है, कार्बन के उपयोग से अपचयन। उसके बाद सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनम प्राकृतिक अवस्था में उपस्थित है, सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनम। कार्बोनेट का अयस्क निस्तारण से होता है, सल्फाइड का अयस्क भर्जन, सल्फाइड का अयस्क या भर्जन कहलाता है। अविलीय अशुद्धि एनोड तली पर विक्षेपित हो जाता है, जिसे एनोड पंख कहते हैं। अविलीय अशुद्धि एनोड तली पर विक्षेपित हो जाता है, जिसे एनोड पंख कहते हैं। कॉपर और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करके कॉपर, कॉपर ऑक्साइड हरे रंग का प्राप्त होता है। और आपका लोहा, अल्युमिनियम और जिंक ठंडा एवं गर्म जल के साथ कोई अभिक्रिया नहीं करता है, लोहा, अल्युमिनियम और जिंक। नेक्स्ट है धातु एच एन ओ थ्री से अभिक्रिया करने, करने पर हाइड्रोजन नहीं देता है H N O three. Stainless steel, stainless steel बना होता है लोहा, निकेल, क्रोमियम और किससे, आ, इसको बोलते हैं कार्बन से मिलकर। कार्बन से स्टेनलेस स्टील का जो निर्माण होता है वो लोहा, निकेल, क्रोमियम और कार्बन से। भूपर्पटी में खनिज के रूप में जीरो पॉइंट, जीरो पॉइंट नहीं, सिर्फ पॉइंट जीरो टू परसेंट कार्बन होता है खनिज के रूप में भूपर्पटी में कार्बन।
वायुमंडल में 0.03% कार्बन डाइऑक्साइड होता है। कार्बनिक यौगिक आयन नहीं बनाता है, इसीलिए यह विद्युत का कुचालक होता है। कार्बनिक यौगिक आयन नहीं बनाता, इसीलिए यह विद्युत का कुचालक होता है। बायोगैस सीएनजी अर्थात रसोई ईंधन का मुख्य घटक मीथेन है। रसोई ईंधन का मुख्य घटक मीथेन। अपरूप का रासायनिक गुण समान और भौतिक गुण भिन्न भिन्न रहता है। कार्बन में श्रृंखला बनाने की क्षमता होता है। कार्बन में श्रृंखला बनाने की क्षमता होता है। सिलिकॉन हाइड्रोजन के साथ सात बटा आठ परमाणु तक श्रृंखला बनाता है, सिलिकॉन हाइड्रोजन के साथ, जो अति अभिक्रियाशील होता है। नेक्स्ट है, कार्बन कार्बन के बीच बना बंध अधिक मजबूत तथा अस्थायी होता है कार्बन कार्बन के बीच। यह गुण इसके छोटे आकार के कारण होता है, छोटे आकार के कारण। जैव शक्ति यानी सी यौगिक केवल जीव से ही प्राप्त होता है, जिसे वार्जेलियस ने दिया था। किसने? वार्जेलियस ने दिया था। बोहलर ने जैव शक्ति का खंडन अमोनिया साइनाइड से यूरिया बनाकर किया था। बोहलर ने जैव शक्ति का खंडन अमोनिया साइनाइड से यूरिया बनाकर किया था। कार्बन परमाणु का वलय संरचना साइक्लोट्रॉन कहलाता है। कार्बन परमाणु का वलय संरचना साइक्लोट्रॉन कहलाता है। समजात श्रेणी के बीच CH2 का अंतर होता है। समजात श्रेणी के बीच CH2 का अंतर होता है। आणविक द्रव्यमान बढ़ने से गलनांक क्वथनांक में वृद्धि होता है। आणविक द्रव्यमान बढ़ने से गलनांक क्वथनांक में भी वृद्धि होता है। अल्कोहल OH और एल्डिहाइड Al, ketone O, carboxylic अम्ल जो हो जाता है OIC acid. तो अल्कोहल में OH रहेगा लगा हुआ, एल्डिहाइड रहेगा तो Al रहेगा, कीटोन रहेगा तो O रहेगा और कार्बोक्सिलिक अम्ल रहेगा तो OIC के साथ एसिड लगा रहेगा। ठीक है। संतृप्त हाइड्रोकार्बन नीली ज्वाला और असंतृप्त पीला ज्वाला के साथ जलती है। संतृप्त हाइड्रोकार्बन नीली ज्वाला के साथ जलती है और असंतृप्त पीला ज्वाला के साथ जलती है। प्लेटिनम तथा निकेल उत्प्रेरक का उपयोग वनस्पति तेल से घी बनाने में किया जाता है। प्लेडियम तथा निकेल उत्प्रेरक का उपयोग वनस्पति तेल से घी बनाने में। एथेनॉल जल में पूर्णतः विलय होता है। एथेनॉल जल में। CaO और H2SO4 निर्जलीकरण का उपयोग किया जाता है। CaO H2SO4 निर्जलीकरण का उपयोग किया जाता है। जब अम्ल को अल्कोहल से रिएक्शन करवाते हैं तो क्या निर्माण होता है? एस्टर का निर्माण होता है। अम्ल और अल्कोहल मिलकर एस्टर बनाता है। एस्टर इत्र गंध सूचक के रूप में प्रयोग होता है। एस्टर जो है इसे इत्र गंध सूचक के रूप में उपयोग होता है। साबुन के अणु मिसेल संरचना तैयार करता है। साबुन के अणु मिसेल संरचना तैयार करता है। जल में विलय एक सिरे को जलरागी और हाइड्रोजन कार्बन में विलय को जल विरागी कहते हैं।
अपमार्जक लंबी कार्बोक्सिलिक अम्ल श्रृंखला के अमोनिया एवं सल्फोनेट लवण होता है। अपमार्जक लंबी कार्बोक्सिलिक अम्ल श्रृंखला के अमोनिया एवं सल्फोनेट लवण होता है। सन 1817 में डोबेराइनर ने त्रिक नियम दिया था। डोबेराइनर ने 1817 में। इन्होंने जर्मनी के म्यून्सबर्ग में औषधि और स्ट्रेसबर्ग में रसायन शास्त्र का अध्ययन किया था डोबेराइनर ने। जेना विश्वविद्यालय के अध्यापक भी थे ये, जेना विश्वविद्यालय के। सबसे पहले प्लेटिनम उत्प्रेरक का खोज बार्जेलियस ने किया था। प्लेटिनम उत्प्रेरक का खोज बार्जेलियस ने किया था। लियोपिन का उपयोग सफेद पेंट के रूप में किया जाता है। लियोपिन का उपयोग सफेद पेंट में। न्यूलैंड्स के अष्टक नियम का सारणी छप्पनवें तत्व थोरियम तक ही था। न्यूलैंड्स के अष्टक नियम का सारणी छप्पनवें तत्व थोरियम तक था और यह नियम कैल्शियम तक ही लागू होता है, कैल्शियम तक। कोबाल्ट निकेल का गुण फेरिक के समान होते हैं, होते हुए भी फेरिक को बहुत दूर रखता है, यानी लोहा बहुत दूर होता है इसके समान होते हुए भी। कोबाल्ट और निकेल को हैलोजन के साथ रखा गया है, कोबाल्ट और निकेल हैलोजन के साथ। भविष्य में अन्य तत्व न होने की संभावना व्यक्त किया गया है। मेंडलीफ के आवर्त सारणी अठारह सौ उनहत्तर में छपी तथा अठारह सौ बहत्तर में जर्मन पत्रिका में छपी। इस समय तिरसठ तत्व थे। कितने? तिरसठ तत्व थे। इन्होंने परमाणु द्रव्यमान और उनके भौतिक और रासायनिक गुणधर्म के बीच संबंध स्थापित किया है मेंडलीफ ने। इन्होंने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पर ध्यान केंद्रित किया मेंडलीफ ने। ऊर्ध्व स्तंभ यानी ग्रुप, क्षैतिज आवर्त। ऊर्ध्व स्तंभ को ग्रुप कहते हैं और क्षैतिज को आवर्त कहते हैं। इन्होंने ऑक्साइड को ऊपर रखा, ऑक्साइड को ऊपर रखा। एका बोरॉन एस्केडियम और एका एल्युमिनियम, उसके बाद हो जाता है आपका, यहाँ पे देखेंगे इसमें आपका एका बोरॉन स्केडियम और एका एल्युमिनियम और गैलीलियम, एका सिलिकॉन और जिरकोनियम, ठीक है। उसके बाद है अक्रिय गैस को बाद में बाईं ओर रखा गया, अक्रिय गैस को, इनर्ट गैस को। आधुनिक आवर्त सारणी को मोस्ले ने 1913 में दिया था। आधुनिक आवर्त सारणी को किसने? मोस्ले ने। यह परमाणु संख्या का आवर्त फलन होता है। आवर्त में लेफ्ट टू राइट जाने पर परमाणु त्रिज्या घटती है। लेफ्ट टू राइट जाने पर परमाणु त्रिज्या घटती है। नाभिकीय आवेश बढ़ने से परमाणु इलेक्ट्रॉन को खींचता है, जिससे साइज भी घट जाता है। समूह में नीचे जाने पर, समूह में नीचे जाने पर त्रिज्या बढ़ते, बढ़ने से बाहरी इलेक्ट्रॉन नाभिक से दूर चला जाता है, जिसके कारण प्रभावी नाभिकीय आवेश घट जाता है, प्रभावी नाभिकीय आवेश घट जाता है और आसानी से इलेक्ट्रॉन का त्याग होता है। मेंडलीफ, मेंडलीफ ने नया तत्व खोजे जाने की भविष्यवाणी किया है मेंडलीफ ने।
वो सभी प्रक्रम जो सम्मिलित रूप से अनुसरण का कार्य करते हैं जैव प्रक्रम कहलाता है। वो सभी प्रक्रम जो सम्मिलित रूप से अनुसरण का कार्य करते हैं उसे जैव प्रक्रम कहते हैं। स्वपोषी कार्बनिक स्रोत से कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में सरल पदार्थ से जटिल पदार्थ प्राप्त करता है। स्वपोषी कार्बनिक स्रोत से कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में सरल पदार्थ से जटिल पदार्थ प्राप्त करता है। स्वपोषी के अलावा अन्य जीवों में जटिल पदार्थ को सरल पदार्थ के रूप में उपयोग करते हैं। स्वपोषी के अलावा अन्य जीवों को जटिल पदार्थ को सरल पदार्थ के रूप में उपयोग करते हैं। जटिल से सरल पदार्थ में चेंज के लिए एंजाइम की आवश्यकता होती है। जटिल से सरल में चेंज करने के लिए एंजाइम की। पादप तथा जंतु दोनों ऊर्जा प्राप्ति के लिए कार्बोहाइड्रेट का उपयोग करते हैं। पादप और जंतु ऊर्जा के लिए कार्बोहाइड्रेट का इस्तेमाल करते हैं। पौधे में भोजन मंड या स्टार्च के रूप में और जंतु में ग्लाइकोजन के रूप में संचित होता है। पौधे में मंड या स्टार्च के रूप में और जंतु में ग्लाइकोजन के रूप में। क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण होता है। क्लोरोफिल द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में अपचयन होता है। कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में अपचयन होता है। मरुविद पौधा रात में भी कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करके मध्य उत्पाद बनाता है मरुविद पौधा, जिसे वह पुनः दिन में अंतिम उत्पाद में चेंज करता है। पौधे में गैसों का विनिमय रंध्र से होता है। पौधों में गैस का विनिमय रंध्र के द्वारा। पोटेशियम हाइड्रो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करने के लिए किया जाता है। एक कोशिकीय जीवों में भोजन संपूर्ण शरीर में द्वारा होता है। एक कोशिकीय जीव में भोजन संपूर्ण शरीर द्वारा होता है। एक कोशिकीय जीव में भोजन एक स्थान से दूसरे स्थान तक पक्षाभीय गति द्वारा जाता है। एक कोशिकीय जीव में भोजन एक स्थान से दूसरे स्थान पक्षाभीय गति द्वारा जाता है। आहार नाल में भोजन क्रमाकुचक गति द्वारा आगे बढ़ता है। आहार नाल में भोजन क्रमाकुचक गति द्वारा आगे बढ़ता है। क्षुद्रांत या छोटी आंत में भोजन का संपूर्ण पाचन होता है छोटी आंत में। पित्तरस की प्रकृति NaHCO3 यानी sodium bicarbonate sodium carb sodium bicarbonate के कारण क्षारीय होता है। एक छह कार्बन वाले ग्लूकोज के अणु का तीन कार्बन वाले अणु पायरुवेट में विखंडन होता है। एक छह कार्बन वाले ग्लूकोज के अणु का तीन कार्बन वाले अणु पायरुवेट में विखंडन होता है। यह प्रक्रिया कोशिका द्रव में होता है। कहाँ पे? कोशिका द्रव में। पायरुवेट का विखंडन श्वसन होता है। ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा होने पर कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन ऑक्साइड और ऊर्जा जो है, पायरुवेट का विखंडन ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में होने पर carbon plus hydrogen oxide plus ऊर्जा, और ऑक्सीजन अगर अपर्याप्त या फिर आंशिक मात्रा में होने पर लैक्टिक अम्ल प्लस ऊर्जा। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति न होने पर ethanol plus carbon dioxide plus ऊर्जा, है ना, ऑक्सीजन अनुपस्थित न होने पर।
नेक्स्ट है एटीपी। एटीपी को ऊर्जा मुद्रा कहते हैं, एटीपी को ऊर्जा मुद्रा। और एक एटीपी का श्वसन से तीस दशमलव पाँच किलो जूल पर मोल ऊर्जा की प्राप्ति होती है एक एटीपी के, तो अड़तीस ओटीपी होगा, इसे आप लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। पौधे में जल, खनिज लवण परासरण विधि द्वारा, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का विनियमन विसरण विधि द्वारा होता है। पौधे में जल, खनिज लवण परासरण विधि द्वारा तथा कार्बन डाइऑक्साइड या ऑक्सीजन का विनियमन विसरण विधि द्वारा होता है। जलीय जीव का श्वसन दर स्थलीय जीव से अधिक होने के कारण जल में वायु की तुलना, जल में वायु की तुलना में कम मात्रा में ऑक्सीजन का होना है। किरचॉफ के नियम, किरचॉफ के नियम से मोटर में धारा का प्रवाह समझा जाता है तथा उत्पन्न किया जाता है फैराडे के नियम से। किससे? फैराडे के नियम से। प्लाज्मा भोजन कार्बन डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजनी उपस्थिति का वहन करता है। प्लाज्मा भोजन कार्बन डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजनी उपस्थिति का वहन करता है। लसिका, लसिका पचित वसा का वहन करता है। लसिका पचित वसा का। हृदय एक पेशीय अंग है। हृदय एक पेशीय अंग है जो हमारे मुट्ठी के आकार का होता है। हृदय मुट्ठी के आकार का। एक सामान्य मनुष्य का रक्त दाब का प्रकुचन 120 mm और अनुशिथिलन दाब 80 mm होता है। तो हम लोग का जो ब्लड प्रेशर होता है 120 बटा अस्सी एम एम होता है, है ना, ब्लड प्रेशर। और इसको क्या 120 को प्रकुचन बोलते हैं और 80 को क्या अनुशिथिलन दाब बोलते हैं, अनुशिथिलन। मछली में एकल रक्त परिसंचरण तंत्र जबकि अन्य कशेरुकी में दोहरा परिसंचरण पाया जाता है। किसमें? तो मछली में एकल होता है और कौशर और अन्य कशेरुकी में दोहरा होता है। प्लेटलेट शरीर से बाहर रक्त थक्का बनाने में सहायक होता है प्लेटलेट्स, इसको प्लेटलेट्स को ही प्ला, प्लाज्मा बोलते हैं, है ना। हिपेरिन शरीर के अंदर रक्त जमने नहीं देता है। हिपेरिन रक्त शरीर के अंदर। हिपेरिन का निर्माण यकृत में होता है। हिपेरिन का निर्माण। लसिका रक्त प्लाज्मा के समान परंतु इनमें अल्प मात्रा में प्रोटीन होता है और यह रंगीन होता है। लसिका रक्त प्लाज्मा के समान है परंतु इनमें अल्प मात्रा में प्रोटीन होता है और यह रंगीन होता है। लसिका तरल को बाह्य कोशिका बाह्य कोशिकीय अवकाश से पुनः रुधिर में ले जाता है लसिका। पादप में अधिकांश कोशिका मृत होने के कारण इसे कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। पादप में अधिकांश कोशिका मृत होने के कारण इसमें कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। वाष्पोत्सर्जन कर्षण जाइलम में जल की गति चूसक या प्रेरक बल द्वारा होता है। वाष्पोत्सर्जन कर्षण में जाइलम में जल की गति चूसक या प्रेरक बल द्वारा होता है। फ्लोएम, फ्लोएम पादप में भोजन के अलावा अमीनो अम्ल का परिवहन करता है। फ्लोएम अमीनो अम्ल का। मानव उत्सर्जन तंत्र में एक जोड़ा वृक्क, दो मूत्रवाहिनी और एक मूत्राशय तथा एक मूत्र मार्ग होता है। मानव उत्सर्जन तंत्र में एक जोड़ा वृक्क, दो मूत्रवाहिनी, एक मूत्राशय और एक मूत्र मार्ग होता है।
कृत्रिम वृक्क यानी अपोहन, अपोहन में मूत्र का पुनः अवशोषण नहीं होता है। मूत्र में पौधे में पौधे में अपस्मित का संग्रह पुराने जाइलम में होता है। पौधे में अपशिष्ट का संग्रह पुराने जाइलम में होता है। पौधे में सूचना को एकत्रित तंत्रिका कोशिका के द्रुमिका द्वारा किया जाता है। द्रुमिका द्वारा सूचना को एकत्रित तंत्रिका कोशिका में किया जाता है। द्रुमिका द्वारा ही विद्युत आवेग उत्पन्न होता है, द्रुमिका द्वारा ही। नेक्स्ट है एक्सॉन। एक्सॉन के अंतिम छोर पर विद्युत आवेग रासायनिक आवेग में चेंज हो जाता है। एक्सॉन के अंतिम छोर पर विद्युत आवेग रासायनिक आवेग में चेंज होता है। तंत्रिका कोशिका में खाली स्थान पर सिनेप्स, सिनेप्स होता है जो आवेग को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है। सिनेप्स तंत्रिका तंत्रिका तंत्र में। जंतु में प्रतिवर्ती चाप या फिर मेरुरज्जु द्वारा मस्तिष्क से तीव्र काम या फिर क्रियाकलाप का नियंत्रण करता है जो मस्तिष्क के नियंत्रण से बाहर होता है। याद रखिएगा, जो जंतु होता है उसमें प्रतिवर्ती चाप या मेरुरज्जु द्वारा मस्तिष्क से तीव्र काम या क्रियाकलाप का नियंत्रण करता है जो मस्तिष्क के नियंत्रण से बाहर होता है। मेरुरज्जु रीढ़ की हड्डी या फिर कशेरुकी दंड में इसको सुरक्षित रखता है मेरुरज्जु। पादप सूचनाओं का संवहन वैद्युत रसायन के उपयोग द्वारा करता है। पादप सूचनाओं का संवहन वैद्युत रसायन के उपयोग द्वारा करता है। पादप कोशिका का आकार एवं दिशा जल द्वारा नियंत्रित होता है। पादप कोशिका का आकार एवं दिशा जल द्वारा नियंत्रित होता है। रसायनुवर्तन का एक उदाहरण परागनलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना है। रसायनुवर्तन का उदाहरण परागनलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना है। पादप वृद्धि हार्मोन, पादप वृद्धि हार्मोन ऑक्सीजन का संश्लेषण परोह के अग्रभाग यानी अग्रभाग को टीप बोलते हैं, टीप में होता है और ये कोशिकाओं की लंबाई के वृद्धि में सहायक होता है टीप। याद रखिएगा कि पादप वृद्धि हार्मोन कौन है? ऑक्सीन। ऑक्सीन का संश्लेषण टीप में होता है और ये कोशिका की लंबाई में वृद्धि करता है, कोशिका की लंबाई वृद्धि में सहयोग करता है, है ना। अगला पॉइंट है कि जिब्रेलिन, जिब्रेलिन तना, फल, फूल इत्यादि में वृद्धि में सहायक होता है। जिब्रेलिन तना, फल, फूल इत्यादि की वृद्धि में। साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन में सहायक होता है। साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन में। एबेसिक अम्ल वृद्धि संदर्भ रोकने, पत्ती फल को गिरने में मदद करता है। एबेसिक अम्ल वृद्धि संदर्भ या रोकने में तथा पत्ती फल को गिरने में मदद करता है। पौधे में आंतरिक वृद्धि के लिए ऑक्सीन तथा बाह्य बाह्य वृद्धि के लिए जिब्रेलिन जिम्मेदार है। पौधे में आंतरिक वृद्धि के लिए ऑक्सीन और बाह्य वृद्धि के लिए जिब्रेलिन जिम्मेदार है। एड्रीनालिन, एड्रीनालिन हृदय का समन्वय एवं नियंत्रण का काम करता है, नियंत्रण का। अवटु ग्रंथि को थायरॉक्सिन हार्मोन बनाने के लिए आई टू की आवश्यकता पड़ती है। अवटु ग्रंथि को थायरॉक्सिन बनाने के लिए किसकी आवश्यकता है? आई टू की।
यह हार्मोन सभी प्रकार के उपापचयी प्रक्रिया में मदद करता है। नर में टेस्टोस्टेरोन और मादा में एस्ट्रोजन का स्रावन होता है। नर में टेस्टोस्टेरोन और मादा में एस्ट्रोजन। कोशिका के केंद्रक के डीएनए में, कोशिका के केंद्रक के डीएनए में प्रोटीन संश्लेषण हेतु सूचना निहित होती है। प्रोटीन संश्लेषण हेतु एक कोशिकीय जीव में कोशिका विभाजन विखंडन द्वारा नए जीवों की उत्पत्ति होती है। एक कोशिकीय जीवों में कोशिका विभाजन अथवा विखंडन नए जीवों की उत्पत्ति होता है। कालाजार के रोगाणु को कालाजार के रोगाणु लेशमानिया, लेशमानिया, उसके बाद प्लेनेरिया में द्विखंडन होता है, प्लेनेरिया में द्विखंडन। मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम में जनन बहुखंडन विधि द्वारा होता है। मलेरिया परजीवी जो प्लाज्मोडियम है इसमें जनन जो है वो बहुखंडन विधि द्वारा होता है। विशेष कार्य हेतु विशिष्ट कोशिकाएं संगठित होकर ऊतक का निर्माण करता है। विशेष कार्य हेतु विशिष्ट कोशिकाएं संगठित होकर किसका निर्माण करता है? ऊतक का निर्माण करता है। विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं विशिष्ट कार्य के लिए दक्ष होती है। अलग अलग प्रकार की कोशिकाएं अलग अलग कार्य के लिए दक्ष होती है। हाइड्रा, प्लेनेरिया, ईस्ट में पुनरुद्भवन द्वारा जनन होता है। हाइड्रा हो गया, प्लेनेरिया हो गया, ईस्ट, इस सभी में पुनरुद्भवन जो होता है वो जनन होता है, पुनरुद्भवन द्वारा जनन होता है। ईस्ट हाइड्रा में मुकुलन भी होता है, ईस्ट और हाइड्रा में मुकुलन भी होता है। ब्रायोफाइलम की पत्तियां के मर्जिन से कणिकाओं विकसित होकर नया पौधा का रूप लेता है। याद रखिएगा कि जो ब्रायोफाइलम की पत्तियां के मर्जिन से कणिकाएं विकसित होकर नया पौधा का रूप भी लेता है। उत्तक से नया पौधा का निर्माण टिश्यू कल्चर कहलाता है। उत्तक से नया पौधा का निर्माण टिश्यू कल्चर। राइजोपस बीजाणु, राइजोपस बीजाणु समासंग, समासंग द्वारा जनन करता है। नेक्स्ट है, दो भिन्न जीवों की युग्मक कोशिका लैंगिक जनन में युग्मनक द्वारा युग्मनज बनाता है, युग्मनज बनाता है युग्मनक द्वारा। युग्मनज वृद्धि एवं परिवर्धन द्वारा नए जीव में विकसित होता है। युग्मनज वृद्धि एवं परिवर्धन द्वारा नए जीव में विकसित होता है। नेक्स्ट है, गतिशील जनन कोशिका को नर युग्मनक कहते हैं। जो गतिशील जनन कोशिका होता है उसे नर युग्मनक कहते हैं। स्थिर तथा जिस जनन कोशिका में भोजन का भंडारण संचित रहता है उसे मादा युग्मक कहते हैं। ध्यान रखिएगा कि स्थिर या फिर जिस जनन कोशिका में भोजन का भंडारण संचित रहता है उसे मादा युग्मक कहते हैं।
सामान्यतः परागकण, परागकण पीले रंग का होता है सामान्यतः। आधार पर उभरा फूला भाग अंडाशय है। मध्यवर्तिका और ऊपरी भाग को बतिकाग्र कहते हैं। आधार के उभरा फूला भाग को अंडाशय और मध्यवर्तिका और ऊपरी भाग को वतिकाग्र कहते हैं। फूलों के बारे में, पेड़ के बारे में बताया गया है। एक ही पुष्प का पुंकेसर, एक ही पुष्प का पुंकेसर तथा बतिकाग्र का निषेचन स्वपरागण कहलाता है। एक ही पुष्प पे अगर होता है तो। बीजांड, बीजांड बीज में परिवर्तित होता है और अंडाशय फल में विकसित होता है। अंडाशय फल में विकसित होता है। भ्रूण विकसित होकर नवविध में रूपांतरण होता है। भ्रूण विकसित होकर नवभिद में रूपांतरण होता है। नर जनन कोशिका अथवा शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है। नर जनन कोशिका तथा शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है। प्रोस्टेट तथा शुक्राशय अपने स्राव शुक्रवाहिका में डालते हैं, जो शुक्राणु को तरल या स्नेहक तथा पोषण प्रदान करता है। प्रोस्टेट तथा शुक्राशय अपने स्राव शुक्रवाहिका में डालते हैं, जो शुक्राणु को तरल स्नेहक या पोषण प्रदान करता है। शुक्राणु की लंबी पूंछ इसे अंडाणु की ओर गति प्रदान करता है। शुक्राणु की लंबी पूंछ इसे अंडाणु की ओर क्या करता है? गति प्रदान करता है। नेक्स्ट, लड़की के जन्म के समय उसमें हजारों अपरिपक्व अंडा होता है। हजारों अपरिपक्व अंडा होता है लड़की के जन्म के समय। गर्भाशय ग्रीवा द्वारा योनि में खुलता है। गर्भाशय ग्रीवा द्वारा योनि में खुलता है। भ्रूण का पोषण एवं अपशिष्ट पदार्थ का उत्सर्जन प्लेसेंटा के माध्यम से होता है। भ्रूण का पोषण और अपशिष्ट पदार्थ का उत्सर्जन प्लेसेंटा के माध्यम से होता है। गर्भाशय के पेशियों के लयबद्ध संकुचन से शिशु का जन्म होता है। तो गर्भाशय के पेशियों के लयबद्ध के संकुचन से क्या होता है? शिशु का जन्म होता है। नेक्स्ट है गोनेरिया, सिफिलिस जीवाणुओं से और मस्सा एड्स वायरस से होने वाला यौन संक्रमण रोग है। गोनेरिया सिफिलिस जीवाणु से होता है और मस्सा एड्स वायरस से होने वाला यौन संक्रमण रोग है। लक्षणों की वंशागति सिद्धांत मेंडल ने दिया था। लक्षणों की वंशागति सिद्धांत किसने दिया था? मेंडल ने। मेंडल प्रारंभिक शिक्षा गिरजाघर तथा इसके बाद वियना विश्वविद्यालय से प्राप्त किया मेंडल ने। F1 पीढ़ी में गोल या झुर्रीदार बीज, लंबे या बौने पौधे, सफेद या बैंगनी फूल का चयन किया जाता है F1 पीढ़ी में। F1 का सभी पौधा लंबा निकला। F1 का जब इसे इसे जब क्रॉस कराया गया तो F1 का पौधा कैसा निकला? लंबा निकला। और F1 में फिनोटाइप थ्री is to one और genotype one is to one, one is to two is to one होता है। F1 में फिनोटाइप थ्री is to one होता है और जीनोटाइप में one is to two is to one होता है। डीएनए का वह भाग जिसमें प्रोटीन संश्लेषण के लिए सूचना होता है उसे जीन कहते हैं। डीएनए का वह भाग जिसमें प्रोटीन संश्लेषण के लिए सूचना होता है उसे क्या कहते हैं? जीन कहते हैं।
कुछ प्राणी अपना लिंग बदल सकते हैं, जैसे घोंघा है, क्योंकि उसमें लिंग निर्धारण अनुवांशिकी नहीं होता है, इसलिए वो लिंग बदल सकते हैं घोंघा। प्राकृतिक चयन या फिर विकासवाद के सिद्धांत के अलावा डार्विन प्राकृतिक शास्त्री भी थे। डार्विन प्राकृतिक शास्त्री भी थे विकासवाद के अलावा। उन्होंने उर्वरता बनाने में केचुआ की भूमिका का खोज भी किया है। सरल से जटिल जीवन के स्वरूप का विकास डार्विन ने किया। सरल से जटिल जीवन का स्वरूप विकास किसने किया? डार्विन ने। जीवन की उत्पत्ति अकार्बनिक अणुओं से हुआ है, हाल्डेन ने कहा। हाल्डेन ने कहा कि जीवन की उत्पत्ति अकार्बनिक अणु से हुआ है। प्लेनेरिया में अति सरल आंख होती है जो वास्तव में नेत्रबिंदु है। क्या है? नेत्रबिंदु। पक्षी की उत्पत्ति सरीसृप से हुआ है। पक्षी की उत्पत्ति सरीसृप से। मानव जाति का उद्भव अफ्रीका में हुआ है। मानव जाति का उद्भव। अपारदर्शी वस्तु की तीक्ष्ण छाया बनता है। अपारदर्शी वस्तु की तीक्ष्ण छाया बनता है। प्रकाश सरल रेखीय पथ पर अनुसरण करता है। प्रकाश सरल रेखीय पथ पर। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव आभासी, सीधा और समान आकार का पार्श्व उल्टा होता है। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव आभासी, सीधा और समान आकार का पार्श्व उल्टा होता है। गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के केंद्र को दर्पण का ध्रुव कहते हैं। गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के केंद्र को दर्पण का ध्रुव कहते हैं। गोलीय दर्पण के केंद्र को वक्रता केंद्र कहते हैं। गोलीय दर्पण के केंद्र को मुख्य अक्ष दर्पण के ध्रुव पर लंब होता है। मुख्य अक्ष दर्पण के ध्रुव पर क्या होता है? लंब होता है। गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ दर्पण द्वारा द्वारक कहलाता है। गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ दर्पण का द्वारक कहलाता है। फोकस और वक्रता केंद्र दर्पण का भाग नहीं है क्योंकि यह दर्पण से बाहर स्थित है। फोकस
दर्पण के मुख्य अक्ष के समानांतर गुजरने वाली प्रकाश परावर्तन के बाद फोकस से गुजरने वाली प्रकाश परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर गुजरता है।
गुजरती है तो वो प्रकाश परावर्तन के बाद उस फोकस से गुजरने वाली प्रकाश परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर गुजरता है, मुख्य अक्ष के समांतर गुजरता है। दर्पण में दर्पण में वक्रता केंद्र तथा लेंस में प्रकाशीय केंद्र से गुजरने वाली प्रकाश के किरण का विचलन भी उसी दिशा में लौट जाता है। दर्पण में वक्रता केंद्र तथा लेंस में प्रकाशीय केंद्र से गुजरने वाली प्रकाश के किरण का विचलन उसी दिशा में लौट जाता है। सौर भट्टी सौर भट्टी में सूर्य के प्रकाश को केंद्रित करने के लिए अवतल दर्पण और उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है सौर भट्टी में। ऋणात्मक आवर्धन जो होता है वो वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है और धनात्मक आवर्धन जो होता है वो काल्पनिक प्रतिबिंब। इसको याद ऐसे कीजिएगा, जो ऋणात्मक होगा ना, ऋणात्मक मतलब निगेटिव, ऋणात्मक मतलब निगेटिव, तो वो वास्तविक हो जाएगा
और धनात्मक मतलब हो जाएगा काल्पनिक, ठीक है, अपोजिट करके इसको याद कीजिएगा। गोलीय लेंस का केंद्र वक्रता केंद्र और लेंस के केंद्र प्रकाशीय केंद्र कहलाता है। गोलीय लेंस का केंद्र वक्रता केंद्र तथा लेंस का केंद्र का प्रकाशीय केंद्र कहलाता है। लेंस में सभी माप प्रकाशीय केंद्र, दर्पण में सभी माप ध्रुव से लिया जाता है। लेंस में सभी माप प्रकाशीय केंद्र से और दर्पण में सभी माप ध्रुव से लिया जाता है। सभी प्रकार के परावर्तन पृष्ठ परावर्तन के नियम का पालन करता है। सभी प्रकार के परावर्तन पृष्ठ। कैमरे की भांति रेटिना कार्य करता है। कैमरे की भांति रेटिना कार्य करता है, ये भी कई बार पूछा गया है। प्रकाश एक पतली झिल्ली से होकर नेत्र में प्रवेश करता है जिसे कॉर्निया या स्वच्छ मंडल कहते हैं। प्रकाश एक पतली झिल्ली से होकर नेत्र में प्रवेश करता है जिसे कॉर्निया या स्वच्छ मंडल कहते हैं। नेत्र गोलक का व्यास लगभग 2.3 सेंटीमीटर होता है। नेत्र गोलक का व्यास। प्रकाश किरण का अधिकांश अपवर्तन कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर होता है। प्रकाश किरण का अधिकांश अपवर्तन कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर होता है। परितारिका आंख के रंग के लिए जिम्मेदार होता है। परितारिका आंख के रंग के लिए। परितारिका पुतली के आकार को नियंत्रित करता है तथा पुतली आने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। पुतली। रेटिना पर वस्तु वास्तविक उल्टा प्रतिबिंब बनाता है। रेटिना पर वस्तु वास्तविक उल्टा प्रतिबिंब बनाता है। रेटिना प्रकाश को विद्युत सिग्नल में चेंज करता है। रेटिना प्रकाश को। परितारिका की शिथिलता से पुतली पूर्ण रूप से खुल जाता है। परितारिका की शिथिलता से पुतली पूर्ण रूप से खुल जाता है। अगला है, जब पेशीय शिथिल होती है तो लेंस पतला हो जाता है। जब पेशीय शिथिल होती है तो लेंस पतला हो जाता है और फोकस दूरी बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, केवल एक नेत्र का दृष्टि क्षेत्र लगभग डेढ़ सौ और दोनों नेत्र का 180 होता है। केवल एक नेत्र का दृष्टि क्षेत्र डेढ़ सौ होता है और दोनों नेत्रों का 180 होता है। द्विफोकसी लेंस में ऊपर अवतल और नीचे उत्तल लेंस होता है, जो द्विफोकसी लेंस होता है और ये बुढ़ापे में लगता है। उत्तल लेंस को पठन लेंस भी कहते हैं। उत्तल लेंस को पठन लेंस भी कहते हैं। अपवर्तित किरण को ही निर्गत किरण कहते हैं। अपवर्तित किरण को क्या कहते हैं? निर्गत किरण। निर्गत किरण तथा आपतित किरण के बीच के कोण को विचलन कोण कहते हैं। निर्गत कोण और आपतित किरण के बीच के कोण को विचलन कोण कहते हैं। इंद्रधनुष में सूर्य के आपतित प्रकाश को वर्षा की बूंदें अपवर्तित तथा विक्षेपित करती है, उसके पश्चात इसे आंतरिक परावर्तित करती है। क्या है कि इंद्रधनुष में सूर्य के आपतित प्रकाश को वर्षा की बूंदें अपवर्तित तथा विक्षेपित करती है और उसके पश्चात इसे आंतरिक परावर्तित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 630 नंबर, पुनः यह किरण अपवर्तित होती है पुनः तथा विक्षेपित करती है जिससे पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन।
तारे प्रकाश वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण टिमटिमाते हैं। अपवर्तन के कारण तारा टिमटिमाता है, आते हैं। नेक्स्ट है कि अपवर्तनांक में अंतर के कारण अपवर्तन होता है। तारे को पृथ्वी से बहुत दूर होने के कारण प्रकाश का बिंदु स्रोत माना जाता है। तारे को पृथ्वी से बहुत दूर होने के कारण प्रकाश का बिंदु स्रोत माना जाता है। अन्य ग्रह पृथ्वी के नजदीक होने के कारण प्रकाश का वास्तविक या विस्तृत स्रोत माना जाता है। अन्य ग्रह पृथ्वी के नजदीक होने के कारण प्रकाश का वास्तविक या विस्तृत स्रोत माना जाता है। समांगी मिश्रण टिंडल प्रभाव नहीं दर्शाता है। समांगी मिश्रण ये विषमांगी को दर्शाता है, विषमांगी मिश्रण को। प्रकाश के कण व्युत्क्रमानुपाती तरंगदैर्घ्य व्युत्क्रमानुपाती एक बटा प्रकीर्णन के, एक बटा प्रकीर्णन। कणों के साइज अधिक होने पर प्रकीर्णित प्रकाश श्वेत प्रतीत होता है। कणों के साइज अधिक होने पर क्या होगा, जो प्रकीर्णित प्रकाश होगा वो श्वेत प्रतीत होगा, श्वेत यानी सफेद। लाल प्रकाश का तरंगदैर्घ्य नीले प्रकाश की अपेक्षा एक बटा आठ गुना अधिक होता है। लाल का ज्यादा होता है और नीले का कम होता है। दोपहर के समय नीले और बैंगनी प्रकाश को बैंगनी प्रकाश के बहुत कम मात्रा में प्रकीर्णन के कारण श्वेत प्रतीत होता है। दोपहर के समय नीले और बैंगनी प्रकाश के बहुत कम मात्रा में प्रकीर्णन के कारण श्वेत प्रतीत होता है। स्विच सेल तथा बल्ब के बीच चालक संबंध जोड़ता है। स्विच सेल और बल्ब के बीच चालक संबंध जोड़ता है। किसी विद्युत धारा के सतत तथा बंद बंद पथ को विद्युत परिपथ कहते हैं। किसी विद्युत धारा के सतत तथा बंद पथ को विद्युत परिपथ कहते हैं। विद्युत धारा धनात्मक आवेश का प्रवाह होता है। विद्युत धारा जो इलेक्ट्रॉन के दिशा के विपरीत होता है, इलेक्ट्रॉन के दिशा के विपरीत। इलेक्ट्रॉन केवल तभी गति करेगा जब चालक के अनुदेश वैद्युत दाब या विभवांतर होता है, तभी इलेक्ट्रॉन गति करेगा। इलेक्ट्रॉन केवल तभी गति करेगा जब चालक के अनुदेश वैद्युत दाब या विभवांतर होता है। विभव विभव को स्थिर रखते हुए धारा को नियंत्रित करने वाली युक्ति को परिवर्तित प्रतिरोध परिवर्तित प्रतिरोध कहते हैं। विभव को स्थिर रखने रखते हुए धारा को नियंत्रित करने वाली युक्ति को प्रतिवर्ती प्रतिरोध कहते हैं। प्रतिवर्ती प्रतिरोध का धारा नियंत्रक भी कहते हैं। प्रतिवर्ती प्रतिरोध को धारा नियंत्रक भी कहते हैं। मिश्र धातु की प्रतिरोधकता उसके अवयवों से अधिक होता है। मिश्र धातु के प्रतिरोधकता उसके अवयव से अधिक होता है। इलेक्ट्रिक ओवन विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित है। इलेक्ट्रिक ओवन विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित है। देखिए, प्रकाशीय यंत्र के रूप में टंगस्टन, टंगस्टन का गलनांक जो होता है वो गलनांक और प्रतिरोध ज्यादा होता है। प्रकाशीय यंत्र के रूप में टंगस्टन का गलनांक और प्रतिरोध ज्यादा होता है। हीटिंग एलिमेंट के रूप में नाइक्रोम, और नाइक्रोम का भी गलनांक प्रतिरोध ज्यादा होता है। फ्यूज के रूप में सोल्डर, सोल्डर जो होता है वो सीसा और स्टील से मिलकर बना होता है, लेकिन इसका गलनांक जो है वो कम होता है और प्रतिरोध ज्यादा होता है। किसका? फ्यूज तार का गलनांक कम होता है और प्रतिरोध ज्यादा होता है।
फ्यूज का चालकता उच्च होता है, फ्यूज का चालकता उच्च होता है। वॉट, वॉट किसका मात्रक है? शक्ति का एसआई मात्रक है वॉट. हर्स पावर शक्ति का व्यवहारिक मात्रक है हर्स पावर। किलोवाट शक्ति का बहुत बड़ा मात्रक है किलोवाट। और एक बीटीयू बराबर होता है दस सौ पचपन जूल बराबर दो सौ बावन कैलोरी, है ना। और एक यूनिट, एक यूनिट बराबर होता है छत्तीस हजार जूल, छत्तीस हजार जूल होता है, याद रखिएगा। इसे ऐसे लिख सकते हैं three thirty six into ten to the power five joule जो है एक यूनिट बराबर होता है। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का खोज एच सी ऑस्टर्ड ने किया था। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का खोज एच सी ऑस्टर्ड ने। चुंबक क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक ऑस्टर्ड रखा गया था। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक ऑस्टर्ड। चुंबकीय क्षेत्र एक सदिश राशि है। चुंबकीय क्षेत्र रेखा चुंबक के बाहर एक बंद वक्र तथा अंदर समांतर होता है। चुंबकीय क्षेत्र रेखा चुंबक के बाहर एक बंद वक्र तथा अंदर समानांतर होता है। चुंबकीय सुई चुंबक के विपरीत विक्षेपित होता है। चुंबकीय सुई चुंबक के विपरीत विक्षेपित होता है। दो क्षेत्र रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करता है। दो क्षेत्र रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करता है। दो क्षेत्र रेखा प्रतिच्छेद करने की दशा में दोनों की दिशा, दोनों की दिशा हो जाएगा जो संभव नहीं होगा। यहाँ पे कहना चाह रहा है कि दो क्षेत्र रेखा जो होगा वो प्रतिच्छेद करने की दशा में दोनों की दिशा चेंज हो जाएगा जो संभव नहीं है। विद्युत धारा, विद्युत धारा के परिमाण में वृद्धि होने पर विक्षेप भी वृद्धि होता है। अगर विद्युत धारा के परिमाण में वृद्धि होगा तो विक्षेप में भी वृद्धि होगा। दक्षिणा हस्त अंगूठा का नियम, ये मैक्सवेल का कॉर्क स्क्रू नियम कहलाता है। दक्षिणा हस्त अंगूठा का नियम जो है वो मैक्सवेल का कॉर्क स्क्रू नियम से चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात किया जाता है, है ना। चुंबकत्व के प्रबलतम, चुंबक के प्रबलता फेरों की संख्या कुंडली की गति में वृद्धि से उत्पन्न धारा में भी वृद्धि होता है। चुंबक की प्रबलता फेरों की संख्या कुंडली की गति में वृद्धि से उत्पन्न धारा में भी वृद्धि होता है। मानव शरीर के दो भाग में चुंबकीय क्षेत्र हृदय मस्तिष्क में उत्पन्न होता है। मानव शरीर में दो भाग चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है, एक हृदय और दूसरा मस्तिष्क। स्थिर या एक समान विद्युत धारा प्रवाहित होने के दशा में गैल्वेनोमीटर का प्रक्षेपण या विचलन शून्य होता है। एक समान विद्युत धारा प्रवाहित होने की दशा में गैल्वेनोमीटर का विक्षेपण या विचलन कैसा होता है? शून्य होता है। वह प्रक्रम जिसके द्वारा किसी चालक के परिवर्तित क्षेत्र के कारण अन्य चालक में धारा प्रेरित होती है उसे वैद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। विद्युत चुंबकीय प्रेरण का डेफिनेशन है कि वह प्रक्रम जिसके द्वारा किसी चालक के परिवर्तित क्षेत्र के कारण, किसी चालक के परिवर्तित क्षेत्र के कारण अन्य चालक में धारा प्रेरित होती है उसे विद्युत वैद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। प्रत्यावर्ती धारा हर वन बाई हंड्रेड सेकेंड अर्थात पचास हर्ट्ज के बाद अपनी दिशा बदलती है प्रत्यावर्ती धारा।
जब विद्युत, विद्युतमयी तार, उदासीन तार दोनों सीधे संपर्क में आते हैं तो अधिभारण होता है। जब विद्युतमयी तार और उदासीन तार दोनों सीधे संपर्क में आते हैं तो अतिभारण होता है। साइकिल चलाने में रासायनिक ऊर्जा पेशीय ऊर्जा में, पुनः पेशीय ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में चेंज होता है। साइकिल चलाने में रासायनिक ऊर्जा पेशीय ऊर्जा में और पुनः पेशीय ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में चेंज होता है। ऊर्जा के स्रोत में कोयला का उपयोग औद्योगिक क्रांति का कारण बनता है। ऊर्जा के स्रोत में कोयला का उपयोग औद्योगिक क्रांति का कारण बनता है। जल विद्युत संयंत्र में संचित स्थितिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है। जल विद्युत संयंत्र में संचित स्थितिज ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है, जबकि यह प्रक्रिया जल में जल के गतिज ऊर्जा के द्वारा पूरा होता है यह प्रक्रिया। अगला है जैव गैस या फिर बायोगैस या गोबर गैस में मीथेन सर्वाधिक होता है, 70 से 75% मीथेन होता है। सबसे ज्यादा पवन ऊर्जा शक्ति का उपयोग डेनमार्क में होता है। सबसे ज्यादा पवन ऊर्जा का उपयोग डेनमार्क में, और इसे पवनों का देश भी कहते हैं डेनमार्क को। वायुमंडल के परत के द्वारा प्रति एकांक क्षेत्र द्वारा अवशोषित और सौर विकिरण की मात्रा सौर स्थिरांक कहलाता है। वायुमंडल के परतों के द्वारा प्रति एकांक क्षेत्र द्वारा अवशोषित सौर विकिरण की मात्रा सौर स्थिरांक कहलाता है। समुद्र और महासागर, समुद्र अथवा महासागर के जल स्तर या फिर परत में ताप अंतर के कारण, ताप अंतर के कारण जो ऊर्जा उष्मा उत्पन्न होता है उसे महासागरीय तापीय ऊर्जा कहते हैं। महासागरीय तापीय ऊर्जा। प्रत्येक स्तर के बीच ताप में अंतर 20 डिग्री सेल्सियस का होना आवश्यक है। प्रत्येक स्तर के बीच 20 डिग्री सेल्सियस का। नाभिकीय विज्ञान में ऊर्जा को प्रायः इलेक्ट्रॉन वोल्ट यानी ईवी में व्यक्त किया जाता है और एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होता है 1.602 into ten to the power inverse nineteen joule का। एक इलेक्ट्रिक वोल्ट बराबर होता है। हाइड्रोजन को स्वच्छ ईंधन माना जाता है, परंतु उपयोग में आने वाला स्वच्छ ईंधन सीएनजी है। हाइड्रोजन को स्वच्छ ईंधन माना जाता है, लेकिन उपयोग किसका करते हैं? सीएनजी का। नाभिकीय संलयन अभिक्रिया के लिए उच्च ताप की आवश्यकता होती है और नाभिकीय विखंडन से प्राप्त होता है ये, नाभिकीय विखंडन से। और वो पदार्थ जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो उसे जैव निम्नीकरण पदार्थ कहते हैं। वो पदार्थ जो जैविक प्रक्रम के द्वारा अपघटित हो उसे क्या कहते हैं? जैव निम्नीकरण कहते हैं। जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित न हो उसे अजैव निम्नीकरण कहते हैं। जो जैविक प्रक्रम के द्वारा अपघटित न हो उसे अजैव निम्नीकरण कहते हैं। जैविक और अजैविक मिलकर पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करता है। जैविक और अजैविक मिलकर किसका निर्माण करता है? पारिस्थितिकी तंत्र का। अब है वन, नदी, तालाब, झील प्राकृतिक परितंत्र तथा बगीचा, खेत कृत्रिम परितंत्र है, कृत्रिम परितंत्र है। वन, नदी, तालाब, झील ये प्राकृतिक परितंत्र हैं और बगीचा, खेत ये सभी क्या है? कृत्रिम परितंत्र हैं।
पादप या स्वयंपोषी प्रथम श्रेणी का पोषी स्तर है। पादप या स्वयंपोषी प्रथम पोषी स्तर में। प्राथमिक उपभोक्ता द्वितीय उपभोक्ता का पोषी स्तर है। प्राथमिक उपभोक्ता क्या है कि द्वितीय श्रेणी का पोषी स्तर है। द्वितीय श्रेणी उपभोक्ता तीसरे श्रेणी का पोषी स्तर है। प्रथम पोषी अर्थात स्वपोषी में सूर्य से मात्रा एक परसेंट एक परसेंट ऊर्जा ही अवशोषित हो हो पाता है। प्रथम पोषी स्तर जो है अर्थात स्वपोषी में सूर्य से मात्र एक परसेंट ऊर्जा ही अवशोषित हो पाता है और प्रथम पोषी स्तर से सभी अगले पोषी स्तर में दस परसेंट ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। कितने? दस परसेंट में। सामान्यतः निचले पोषी स्तर यानी उत्पादक में जीवों की संख्या अधिक होती है। उत्पादक में जीवों की संख्या अधिक होती है। ऊर्जा के स्थानांतरण में हर्ष ऊर्जा का सामान्यतः ऊष्मा ऊर्जा में रूपांतरण होता है। ऊर्जा के स्थानांतरण में हर्ष ऊर्जा का सामान्यतः ऊष्मा ऊर्जा में रूपांतरण होता है। क्या है कि ऊर्जा ऊर्जा का प्रवाह हमेशा एक दिशीय होता है। ऊर्जा का प्रवाह हमेशा एक दिशीय होता है और ओजोन का निर्माण पराबैंगनी किरणें द्वारा होता है। ओजोन का निर्माण घूर्णन गति बढ़ने से लोलक का आवर्तकाल भी बढ़ जाता है, इसीलिए T बराबर कहते हैं two pi under root W by G. तो घूर्णन गति बढ़ने से आवर्तकाल भी बढ़ जाता है। पराबैंगनी किरणें प्रतिरक्षा तंत्र और त्वचा का कैंसर को जन्म देता है पराबैंगनी किरणें। कॉलीफॉर्म जीवाणु जो मानव के आंत में पाया जाता है, ये जल प्रदूषण का प्रमुख कारण है कॉलीफॉर्म। कोलीफॉर्म जीवाणु जो मानव के आंत में पाया जाता है, यह जल प्रदूषण का प्रमुख कारण है। कोलीफॉर्म गंगा जल प्रदूषण का प्रमुख कारण है जो अर्ध जला शव से होता है। कोलीफॉर्म गंगा जल प्रदूषण का प्रमुख कारण है जो अर्ध जला शव से होता है। पर्यावरण को बचाने के लिए थ्री आर का उपयोग किया जाता है। थ्री आर का, थ्री आर का मतलब रिड्यूस मतलब कम उपयोग, रिसाइकिल मतलब पुनः चक्रण और रीयूज मतलब पुनः उपयोग, है ना, थ्री आर. मोलस्का, मोलस्का जंतु जगत का दूसरा सबसे बड़ा समूह है मोलस्का। तरंग दैर्घ्य कम होने के कारण प्रकाश सीधी रेखा में चलता है, प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है। नाइट्रोजन पौधा के वृद्धि में सहायक नाइट्रोजन के ऑक्साइड वृद्धि को रोकता है। नाइट्रोजन पौधे के वृद्धि में सहायक तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड वृद्धि को रोकता है। बोर्डो मिश्रण copper sulphuric sorry copper sulphur oxide और कैल्शियम ऑक्साइड का हो जाएगा बोर्डो मिश्रण। आवेश शब्द का प्रयोग थेल्स ने किया था। आवेश शब्द का प्रयोग थेल्स ने। विपरीत आवेश शब्द का प्रयोग बी फ्रैंकलिन ने किया था। बी फ्रैंकलिन ने विपरीत आवेश शब्द का प्रथम प्रयोग किया था। प्रथम बार आवेश उत्पन्न फैराडे ने किया था। प्रथम बार आवेश को उत्पन्न किसने किया था? फैराडे ने।
वास्तविक गैस आदर्श गैस के नियम का पालन उच्च ताप तथा निम्न दाब पर करती है। वास्तविक गैस जो है आदर्श गैस का नियम का पालन उच्च ताप, उच्च ताप और निम्न दाब पर करती है, यानी कि हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर पर करती है आदर्श गैस नियम का पालन। हाइड्रा, हाइड्रा खतरा महसूस होने पर हीनोटॉक्सिन नामक रसायन छोड़ता है। हाइड्रा जो है उसे जब खतरा महसूस होता है तो वो हिप्नोटॉक्सिन नामक रसायन छोड़ता है। केवल गति का अध्ययन काइनोमेटिक्स कहलाता है, केवल गति का अध्ययन। तो ये था आपका आज का 700 प्लस प्लस जो हमने कंप्लीट किया है। और ये आपका एनसीईआरटी का जो बुक है क्लास 6 से लेकर 12 तक का, उसका एक निचोड़ है वन लाइनर में, जो कि एग्जाम्पल बेसिस है, ठीक है। तो ये क्लास नोट्स में सर ने, सर के द्वारा प्रोवाइड किया गया था, उसे मैंने कंप्लीट करवाने का कोशिश किया है। उम्मीद करेंगे कि इससे आप लोग को फटाफट जो वन लाइनर रिवीजन होता है वो अच्छा से हो जाएगा, यहाँ से आपका बेसिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।